गीता अध्याय पंद्रह के श्लोक सोलह सत्रह में तीन प्रभु बताए हैं ये तीन प्रभु कौन हैं? किस प्रभु की शरण में जाने के पश्चात जन्म और मरन समाप्त हो सकता है? तीन प्रभु में सबसे उत्तम परमात्मा कौन है? कैसा है? उसका क्या नाम है? इन सभी गूर रहस्यों को जानने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरु तत्वदर शुपर्शी संत! राम पाल जी महाराज के अम्रिद वचन कौन सथ गुर्देव की वि की जय को बंदी छोड静 कभीर प्रमेश्वर की की बंदी छोड़ गृब स्चि महाराज जी कि ज्थे मैं कि स्वामी राम देवानन म। जी गुरु महाराज जी की जे हो गरिब नमो नमो सत्पुरश्को नमस्कार गुरु की नहीं सुर नर्मुनि जनसा दुआ संतों सर्वस्दी नहीं सत्गुरु साहब संत सब डंड़ो तंपरणाम आगे पीछे मज्धुवे तिनकों जां कुरवान नराकार निर्विशं काल जाल बेवन जनम निर्लेपम निज निर्गुनम अकल अनुप बेशंदुनम सोहं सुर्ति समापतं सकल समाना निर्तले उजवल हीरं बरहर्दमं बेपरवा अथाखे वार पार नईमज्धतं गरिब जो सुमरे स्यद्धोई गणायक गलताना करो अनुगरे सोई पारसपद परवान आध्य गनेसमनाउं गणायक देवन देवा प्रम्शक्ती संगीतं रिदिशिदिदाता सोई अवगत गुने अतीतं सत पुरस निर्मोही जगदंबा जगदीसं मंगल रूप मुरारी तनमन अर्पोंसी संभक्ति मुक्ति भंडारी शुर नर्मन जंध्यावें बर्मा विष्ण महेशा शेश सेश मुखगवें पूजय आध गनेशा इंद्र कुबेर सरीखा वरुन दरम राय जावें समरत जीवन जीका मन इच्छा पलपावें तेतिस कोटी अधारा द्यावें सेश अठासी उत्रें बहुत जलपारा कट है यमकी फासी तेतिस कोटी अधारा जयावें सेश अठासी उत्रें बहुत जलपारा कट है यमकी फासी कर दोरूं विंटी करूं गरूं चर्ण पर सिशी गुरुजी राम देवानन जी महराद आज ने दियो नाम बक्सीश कोटी कोटी सिजदा करूं हूं कोटी कोटी परुनाम चरन कमल में राखियों में बंदी जाम गुलाम कुटा हो गुरुदेव का रामपाल दास का नाम गले प्रेम की जेवडी जाखें चोवाजाओं हूं है तो तो करो तो बावडूं दूर दूर करो तो जाऊं जो राखो तो ही रहूं जो देवो सोखुं परम पिता प्रमात्मा पूर्ण ब्रम सर्वसरिष्टी रचनार कबीर देव जी, कबीर प्रमिश्वर जी हम सभी आत्माओं के जनक है ये सर्वसरिष्टी रचनार है और हम सभी पराणी जितने भी काल के इस लोक में हम फसे हुए है ये सभी जीव उसी परमात्मा के आनस है वो हम सब का मालिक है, स्वामी है पुनात्माओं सोबा गया आपका आपका मन उस जीवन ऐसे समय में है जिस समय परमात्मा ने इस यथारत ग्यान के परचार का आदेश दे दिया और ये मोक्स मारग है, अब ये मोक्स समय है ये वो समय है जिसको हम मोक्स समय कह सकते हैं ये कलियों की बीचली पीडी है पहली पीडी पर्थम चर्ण जब परमात्मा कबीर देव जी, कबीर साहिब जी कासी में जुलाहे की भूमिका करने आई थे वो पर्थम चर्ण था फिर परमात्मा ने काथा के जुबिचली पीडी का समय आएगा तब तक इस मूल ग्यान को और मूल मंतर को यानि सत नाम और सार नाम को सारवजनिक नहीं करना है, गुप्च रखना है इसका कारण आपको पहले भी बताया इसका कारण ये था के कालव अगवान ने प्रमात्मा के ही बच्चों को उस प्रमेश्वर के ही बच्चों को मिसगाइड करके अपना स्वार्शिद कर रहा है उनको संथ पद दे कर क्योंकि वो पिछले जनम के पुनकर्मी प्राणी होते हैं जो गुरु पद पराप्च करते हैं और ये उनकी पूरव जनम की बच्ची कमाई को नास करवाता है गुरु पद पर बठा के और दोसी अपरादी बनवाता है प्रमात्मा के उन भोली आत्माओं को रस्ता गल्ट बतवा के अपने आत्मा कोई व्यक्ती कहीं जा रहा हो रहागीर यानि रस्ते में और वो किसी व्यक्ती से पूछे अपना गंतव्य सथान और जिस व्यक्ती से वो पूछ रहा है वो कहता ये है कि मैं यहां सबक से तरका जानकार हूँ और वो दिशा गल्ट बताता है और वो व्यक्ती उस पर विश्वास कर लेता है यात्री कि यह कहता है मैं यहां का पूरा जानकार हूँ तो वो दिशा गल्ट जाकर के अपने ये था सथान के विप्री चला जाता है तो फिर वो कितना दुखी होता है उस व्यक्ति को कितना अच्छा व्यक्ति माननेगा या बुरा ये तो अंडर्स्टूड है आज यही दसा इन नकली गुरू और पंथो मंडलेश्वरों आचारियों और संक्राचारियों इन प्रवधनियों की है हमारे सद्गरंथ कुछ बोलते है ये हमें कुछ बताते है तो पुन्यात्माओ काल के दुवारा ये अध्यात्म ग्यान इतना उड़जा दिया जाता है उसको सुल्धाने के लिए स्वयम प्रमेश्वर आते हैं सत लोग से चल कर तो वो प्रमात्माद आज से 600 वर्स पहले कासी सहर में सन 1318 से और सन 1518 तक 120 वर्स रहकर इस अध्यात्म ग्यान का वर्णन किया करते थे, सुनाया करते थे लेकिन हम एशिक्सित थे, हमारे पुर्वज एशिक्सित थे, जिस कारण से हम प्रमात्मा के इस इथार्थ ग्यान को ग्रेण नहीं कर पाए, क्योंकि हमारे जो धर्व गुरू थे, वो संस्कर्थ भासा के विद्वान माने जाते थे, और वो चारों वेदों को कंठस्ट याद भी रखते थे, जिस कारण से उनको चतुर वेदी कहा जाता था, जिसने तीन वेदों को कंठस्ट याद कर लिया, वो तिरवेदी कहलाता था, जो दो वेदों को याद करके कंठस्ट याद करते थे, रखते थे, उनको दिव वेदी कहते थे, और उनको उन वेदों का का खनी पता ना पुराणों का ग्यान हमारे दर्वगरूं को तो उसे में प्रमात्मा ने अपना प्रीचे दिया था कि प्रमात्मा कौन है कैसा है वो क्या किया करता है जो वेदों में वरनित प्रमात्मा के गुन है उनके अनुसार प्रमात्मा कबीर जी ही खरे उतरते है जो वेद बताते है अपनात्मा कबीर प्रमेश्वर जी ने छस्सो वर्स पहले आकर के ये ग्यान दिया था कि तुम यहां के रहने वाले नहीं हो आपका ये निज सथान नहीं है और यहां आप काल के जाल में फसे हुए हो और आप जनम और मर्टू के दीर ग्रोग से गरश्ट हो लेकिन हम प्रमात्मा को पैचान नहीं पाए क्योंकि वो स्वम आई हुए थे और हम सद्गरंथों से एपरीची थे इसलिए हम मार खा गए हम दोखा खा गए हम प्रमात्मा को छोड़कर इन काल के दूतों के बैकावे में आक है हम प्रमात्मा से दूर होगे लेकिन वो द्यालो उन्होंने रहम किया हमारे को उसमें बगती युक्त कर गए हमें कुछ चारज कर गए जिस कारण से हमें मनुस जीवन मिलते आ रहे हैं और जो पुन्यात्मा प्रमात्मा की संग में कभी किसी युग में रहे हैं तो वो पुनात्मा ही आज प्रमात्मा की तरफ अगरसर हुए है तो दुर्भागे हैं उन प्राणियों का जो प्रमात्मा की खोज में और काल के गुरुप में जाकर सेट होगे वो काल के गुरुप कौन कौन से हैं उन अत्मा काल ने इस जोत निरंदन ने कहा था कि प्रमात्मा की इसकी वार्ता हुई थी तब कहा था कि भगवन तीन योगों में जीव थोड़े ले जाना सत्युक त्रेता द्वापर में कम जीव वापिस ले जाना अपने लोग में और चोथा योग जब कल योग आवे तब तव सर्न जीव बहु जावे ऐसा वचन हर्मोई दीजे तब तब गवन संसार ही कीजे परमेश्वर कबीर जी अपने पूतर जोग जीद का रूप ना करके इसके 21 में ब्रमांड में वार्ता की थी इसने पहले तो जगडा किया वगवान से लेकिन समर्चता के सामने इसकी पार नहीं बसाई फिर इसने चाप लूसी का सहरा दिया चरण पकड़ दिये और कहा आप किस उदे से लेकर आए हो क्या उदे से लेकर आए हो तो परमातमान इसको सहरा सपष्ट कर दिया कि मैं जाओंगा तेरे नीचे के लोकों में और तुने इन प्यारी आत्माओं को कितना कष्ट दे रखा है कोई पसू बना दिया कोई पक्सी बना दिया कोई कुटा बनाया कोई गधा बनाया मनुस बनाए तो इनके साथ कितनी यातनाएं दे रहा है मैं इन प्राणियों को जा कर बताऊंगा कि तुम जिस लोक में रह रहे हो ये कालका लोक है तुम सत लोक के रहने वाले हो और सत लोक में जाने की जो विधी जो मंतर है वो मेरे पास है वो इनको दे दूँगा फिर ये सत लोक आएंगे तो फिर इसको चंता होगी पहले तो परमात्मा के साथ लड़ाई करनी चाही लेकिन परमात्मा ने कहा दरमदास नाम के एक महापुरुष जो परमात्मा के उन प्यारी आत्माओं मैंसे हैं जिनको बगवान मिले थे उसको बता के दरमदास जब इसकी पार नहीं बसाई मेरे उपर इसने अट्रेक किया मैंने स्वांस का सिमन कर दिया सत नाम के स्वांस उस्वांस का सिमन कर दिया जिस कारण से काल नीचे जागरा बहुत दूर पाताल मैं उन्हें अत्माओं परमात्मा कबीर जी हमें सत्र करते हैं आप जी के उपर कभी कोई आपदा आवा है तो सत्नाम का सीमन तुरंट शुरू कर देना ये अभ्यास बना लेना ना यम के दूत निकट आएंगे ना काल निकट आ सकता तुरंट अगर आ भी गया है तो बहुत दूर चला जाएगा आपको कोई फानी नहीं कर पाएगा तो समय परमात्मा ने यही बताया कि उसके बाद फिर जब इसने देखा कि इनके पास बहुत सक्ती साली मंत्र है चर्ण पकड़ दिये तब कहा था कि आपकी सुदे से लेकर जा रहे हो परमात्मा ने सब बता जैसा दासिदा भी वर्नन किया फिर इसने कहा जी कोई बात नी जैसे आपकी इच्छा वैसे कर लेना पर मुझे कुछ आव सकता हैं वो मेरी पूरी कर देना परमात्मा ने कहा बोलो इसने कहा ऐसे नहीं आप वचन बद्ध हो जाओ तो परमेश्वर कबीर जी वचन बद्ध होगे तब इसने कहा था कि तीन योगों में जीव कम ले जाना और चोथे योग कल योग में कितने ही जीव ले जाना और प्रमात्मा एक दया और करना आप अपना ग्यान दे कर ले जाना आपके ग्यान को सुविकार करें वो आपके मेरे ग्यान को सुविकार करें वो मेरे उनको बलपूर्वक ना ले जाना प्रमात्मा को सब पता था के बरपुरुक अगर ले भी जा सकता हूँ मैं फिर ये रुकेंगे नहीं वहां क्योंकि इनकी आस्था यही बर जमा हो रही है पहले इनकी आस्था हटाऊंगा इनको ऐसा ग्यान दूंगा कलियोग मैं और परमान दिखाएंगे तो फिर ये अपने आपने की रूची सतलोक में हो जाएगी अपने आत्मों तब काल ने जब पता लगा कि अब सारे वचन मान लिए तब कहने लगा जाओ जोग जीत संसारा और जीवन मान ने कहा तुमारा दौदस पंथ करूँ मैं साजा नाम तुमारा ले करूँ आवाजा इन दौदस पंथ नाम जो ले ही सो हमरे मुखान सबो ही और अनेक पंथ चलाओं याविद जीवन को बर्माओं देवल मंद्र को कहते हैं देवल तीरत और देव पुजाओं और तीरत बरत और नकली जब तब मन लाओं इन मैं उड़ जादूँगा और जाओ जोग जीत संसारा फिर जीव नमाने कहा तुमारा जीव तुमारा कहा नमाने हमरी और हो बाद बखाने हमारे वकील बन जाएंगे वो काल के दूत तेरे बच्चे हैं उनको इतना मिसगाइड करवा दूँगा अपने दूत बेज के बारा नकली पंठ और उसके बाद और पंठ अनेग चलाओंगा इस भी जीवों को भरमाऊं तब प्रमात्मा ने कहा ठीक है तू अपने सारे काम कर लिए जितने दावतों लगावाएगा काल प्रमात्मा ने कहा था जब कल्योग पच्पन सो पांच वरस बीच बीच जाएगा तब मैं अपना अन्स बेजूँगा पहले तो प्रमात्मा ने कहा था मैं स्वेम आऊँगा उनकी मौद्ज है वो आप आऊँए या अपना परतीने दी भेज दें एक का बात होती है तो प्रमात्मा इस काल ने कबीर पंथ के अंदर भी अनेकों नकली पंथ सलवा दिये और किसी के पास नाम नहीं किसी के पास वो प्रमात्मा वाला विद्धान और ग्यान नहीं अब एक जैसे ये बारा पंथों के विशेम आपको बहुत बार जिखाया है एक और पंथ है कबीर पंथ के अंदर जो अपने आपको पारखी बोलते हैं जो अपने आपको पारखी संथ कहते हैं और वो कबीर परमेश्वर जी को अपने पंथ का यानि कभी इस पारख पंथ का परमुख मानते हैं और वो केवल प्रमातमा दुवारा बोली गई वानी जिसको एक बीजक गरंथ कहते हैं कबीर बीजक उस वानी को ये पार्खी संत सत्त मानते हैं और कहते हैं कबीर साहिब ने जो वानी बोली है ये सारी साची है जो बीजक में लिखी है अपने अत्मों अब ये यथार्थ ग्यान परमात्मा के बच्चों तक पहुँच रहा है इस चैनलों के मादन से सीडी के मादन से पुष्टकों के मादन से और ये भी परमानित हो रहा है क्योंकि वो दिमान समाज है आज कोई बालक नहीं अभी तक इन पुष्टकों को ये पता है नहीं लगा था कि जिनको हम संत मान रहे हैं ये संत नहीं ऐसंत हैं ये तो आप से भी नीचे सतर के ग्यान के विक्ती थे क्योंकि इनों ने वो बगती भी छुटवा दी जिससे थोड़ा बहुत लाब मिलना था जैसे घर गर में जोट जलाया जगाई जाती थी जो हवन यग का काम करती थी इन रादा स्वामी पंथ धंदन सुद्गुरु पंथ आले आने जैगुरु देव पंथ वाले आने वो भी बंद करवा दी और क्या कहते हैं हम तो अंदर जोटी देखांगे अंदर देखेंगे अंदर की जोट जलाएंगे ये खाक जोट जलाएंगे इनने पंचो नाम काल के जाब करें और गुम्रा किये बैठी है सत लोग जान की बात करें अपनात्माओं इस कालने एक नहीं कई सिकंजे कस रखे हैं कई फांस बांध राखिय प्राणिक हैं अब इस ज्ञान से सत्संग से उन्हात्माओं को जो प्रमात्मा की खोज में लगे हुए हैं उनको ये तो विश्वास हो चुका है लगवग हो जाएगा नहीं तो ज्ञान सुनने से के कबीर इस गौड कबीर प्रमात्मा है सत पुरस है सारे परमाणदास ने जखा जिए अब क्या समस्या आएगी आपके समक्स कि यदि कबीर साहिब ही वगवान है तो फिर बिलकुल सही है फिर कबीर पंथ में जितने महापुरस हैं जो गुरुपद पर हैं आम जनता जनसाधारन के मन में बोले भालों के मन में ये बात मन में आवगी कि भी सबसे पुराना सबसे पुराना कबीर पंथ में कौण सा सथान है हमारे किया और बिमारी है हम सब से पुराने नर बहुत उसको महतो पुर्ण मानते हैं तो पुन्य आत्माओं अब भोली आत्मा उन कबीर पंथ के उन नकली संतों के जाकर फसना जाए इसलिए अब थोड़ा सा ये सत्र कोर करना पड़ेगा एक हमारा सेवक बना सन उन्नी सो ठाण में और उसको ग्यान हो गया कि कबीर साहब परमात्मा है दास के परमानों से तो उसके इंदर कालने के फ्रेड़ना बरेदी कि अब कबीर साहब तो भगवान है ही ये तो अंडर्स्टूड हो गया बुद्धिमान बच्चा था लेकिन यो गणी बुद्धिमान गणा जो चतुरता है इस मारग में आनिकारक भी होती है तो उसके मन में क्या दोस आया दो दास ने अभी बताया उसने सोचा जब कबीर साहब ही वगवान है और गुरुजी इस दास के बारे में सोचा ये तो अभी सनुनी सो चुरणवा से नाम देन लगे है और ये तो बहुत नए से है और कहीं ऐसा ना हो उन पुराने आश्रमों में उनके पास तो बहुत ये चार्थ ग्यान में लगा तो उसने इस दास को इस अपनी जो उसने दारना बना रहा की थी परीचित नहीं होने दिया और कहां जी ऐसे ऐसे हमारी इच्छा है कि कबीर बट देखकर आओं बांदो गड़ का वो सथान देखें जा धरमदास जी हुए है मैंने कहा चलो भई देखाते हैं संगत थोड़ी थी थोड़े ही भक्त बने थे सन उन्नी सो अठाण में फिर निन्नाण में की बात हैं उन्नी सन दो हजार में सन दो हजार में फिर हम कहा गए कबीर बट है एक है कबीर बट ये गुजरात सटेट में बुरुच एक सहर है बुरुच सहर से बारा किलोमेटर की दूरी पर एक मंगलेशवर गाओं है मंगलेशवर गाओं के पास एक सुकलतीरित नाम का पहले एक गाओं था और उसमें जीवादत्ता नाम के दो ब्रामन भाई रहते थे और वो प्रमात्मा के सेच हुए थे उन्होंने उन्होंने ज्ञान सुनया कि भी पूर्ण गुरु के बिना मोक्स नहीं हो सकता दोनों भाईयों ने विचार विमर्श किया कि भी हम जिस भी संत के विचार सुनते हैं हमने तो वो पूरा दिखाई देता है अब हम कैसे निरने करें कि कौन सा पूरा है कौन सा दूरा है तो उन्होंने अपनी ही सोच के आधार से एक फैंसला कर लिया निरने कर लिया कि हम अपने आंगन में एक सुक के वट वर्क्स की टैनी गाडेंगे जैसे पोधा लगाते हैं गमला बना कर यानि नीचे गड़ा बना कर और इन मापुरसों के चरनामर्थ लाकर के चरन दोके और इस टैनी में डालांगे और यजी ये हरी होगी तो हम मान लेंगे पूर्ण गुरु है इस दिरिष्टी कोण से उन्होंने जहां भी जिस संत का नाम सुन्या वहीं पहुंच गे और उनसे प्रार्थना की दासों को चरनामर्थ दीजिए अब संत इस बात से नकारा नहीं करते के लिए बेटा ले लो उनके चरन दोएं और डाल के पातर में घर लियावें आते उसमें डालते हैं दो दिन बाड़ देखें, दो तीन दिन खुछ नहीं होता हफ़ते दो दीन फिर दूसरे के पास जाएं तीसरे के पास जायें, सब जगे जालिएं जिनका ब Пот बाला अब ये उनको ग्यान हो गया था कि मुनुस जीवन प्रमात्मा प्राप्ति के लिए ही प्राप्त हुआ है और ये थी मुनुस जीवन प्राप्त करके बगवान मिले नहीं तो विर्थ है और पूरे गुरु विना बगवान नहीं मिले सब संत कहते है रिसी और मंडलेस्वर कहते है तो उन्होंने ये डिसिजन कर लिया कि है परमात्मा इस समें तो परच्वी पर कोई पर्म संत नहीं है पूर्ण संत नहीं है हम दोनों भाईयों की मरत्यू कर दो और किसी समें इस पर्च्वी पर संत आया हो पूर्ण है उसमें हमारी सेस आयो मनुश्की दे देना जाता कती फाइनल फैसला आत्मा से पुकार के और ये अर्द की और दोनों भाईयों मायूस रेंड लागे कि क्या बने इस जीवन कहा था पुंजी नश्ट हो रही है अब कहते हैं पर्मात्मा दारी मेरे संत की मुझ से मिटैनी अन्स उसी समें अब ते दस दिन के बाद पर्मात्मा एक जिन्दा महात्मा के रूप में उस सुकलतीरत नाम के गाउं में जिसमें 30-40 घर थे ज्यादा से ज्यादा पहले ऐसे छोटे-छोटे गाउं होते थे सभी तो वहां गली में घूम रहे हैं और जीवा और दत्ता जिसको तत्वा भी कहते हैं उसके घर के सामने से और दूसरी गली में जा रहे थे तो दत्ता बहर आया उस दत्ता ने देखा के एक मात्मा जा रहा है उसने अपने बड़े भाई जीवा से कहा के जीवा एक मात्मा जा रहा है तेरी आग्या हो तो बुला ला हूं अब जीवा कहन लगया भाई रहन दे क्यों जख्म को हरा कर रहा है क्या करेगा बुला करके ऐसे ऐसे मंडलेश्वर्म को देख लिया उनके पास कुछ नहीं हुआ दत्ता ने फिर कह भाई मेरी तो इच्छा करती है संत को एक बार बुला ला हूं जीवा नकावी देख लेगर मैं क्यों तेरी आत्मा को दुखाओं बुला ले इतने में प्रमात्मा वापस आगे जैसे किसी का घर्ड खोज रहे हो और दत्ता उन्यात्मा थी चर्णों में मत्था टेका है यह महराज आपके दास की जोपड़ी है चर्ण रखना आजाओ यहां दर्सन देना कुछ से में भी स्राम करो प्रमात्मा ने कि अच्छा भी चलो जाके जैसा भी कोई सथान था बैठने के लिए दे दिया कोई पीड़ा बुड़ा प्रमात्मा बैठ गए हैं और जीवा कहता है दत्ता अकाँ जी वो लाना सादू के चर्ण दोआएंगे अपनी लाय कोई प्राथ ठाली और उसमें पानी डाल के चर्ण दोए हैं अब जीवा कहता के दत्ता ले जा इस जल को चर्ण अमरत को और संतों के चर्ण अमरत को गड़ी मनी डाला करते हैं इसको अंदर डाल दे ना पोदे में अक अच्छा जी अब दत्ता गया आंगण में और जो ही वो लगया डालने जल जल डालते डालते ही वो सुखी टेनी जो गलने लगी थी नीचे ते वो एक दम हरी भरी होगी बोलो सत्गुर्देव अब दत्ता ने कहा जीवा आईए एक बार दोड के हैं आईए एक बार जल्दी आना अब जीवा गया क्या बात है पर मातमा आगे हैं ये तो मालिक आगे वगवान आगे हैं देखी एक से एक तो महरी विरी होगी टेनी वर्ट वर्क सी यानि बड़ की टेनी सूप की थी दोनों बाईयों ने एक एक पैर पकट दिया और इन्हों देखे मुझ की तरफ और रोएं और के लिगवान हैं हम तो कती ठक चुके थे और हमने मान लिया था कि इस पर छुपी पर कोई संत नाम की था चीज नहीं यह बगवाना पहले कि उन्हा आए दाता हमने बहुत ब्रेतन किया बहुत खोज करी बहुत खोज करी प्रमात्मा के लगे बेटा में आते जाता पहले भी तुमारी आतमा से में खूप रिची था तुमारी अर्दे की कसक से यदी में पहले आ जाता और ये अरी वरी भी हो जाती है पोड़िये थी या तो को दुख दिखता है कोई ना जो तुम वैसे ही संत की पहसान नहीं पहती धिर भी मैंने तुमारी आस्था को देख करके अलिल्ला करनी पड़ी बेटा यदी मैं पहले आजाता और ये हरी वरी हो जाती तुम उपदेश ले लेते ठीक है फिर तुम्हारे मन में या धरना ओर आती कि हो सकता है एक बहुत बड़ा मंडले स्वर है उसका बड़ा बोल बाला है उसके हजारों के सुनख्या मैं सहसे है कहीं वो हमारे गुरू से भी अत्यधिक सक्ती साली हो तो तुम बेटा फिर दक्के फिर भी खाते और उसमें जब गुरू बना लिया उसके बाद मन में आपके ये धरना आती तो बेटा मेरे से भी खतम हो जाते क्योंकि गुरू के परती ऐविश्वास होने से नाम खंडित हो जाते हैं गुरू बनाने से पहले खूब छानवीन करें खूब हर तरह से उसकी प्रिक्षा करें और उसके बाद अगर आपके मन में दोस आता है तो आपका नाम नहीं रहता कनेक्शन कट जाते हैं अपना अत्मा ये ज्ञान तो है यानि परम संथ के लिए ये परम संथ के ऊपर लागू हैं ये सारे नियम अर हमने ला रखे नकडियां के उपर लेकिन प्रमात्मा कबीर जी ने कहा के जुठे गुरू के पक्स को तज़त ना लावेवार जुठा गुरू हो तो तुरन तुरन त्याग दे और सही गुरू मिलने के बाद फिर वनम आपके कोई दोस रहता है फिर आप नाम रहित हो जाते हैं तो बिटा मैं पहले आ जाता तुम फिर भी दक्के खाते हैं मैं इसलिए देर से आया हूँ के तुम्हारी सारी फड़क निकल ले और तुम इन सारे संतों ने ट्रेटरोड जो पहले नहीं तो फिर बात विगड़ी जाती है तो दोनों कहने लगे महाराजी या बात आपकी सो की सो साची सत परती सत क्योंकि आप तो एक सिंपल से आदमी और उनका बोलबाला हमने कती परक के देख लिया उनके पास ये सक्ती नहीं थी फिर फिर परमातमाने कहा बेटा के ओन् warmth येही एक उधारन नहीं होना चाहिए एक संत की पैचान इस सब एक पॉइंट से नहीं हותी संत की पैजान उसके ग्यान से होती है अब सुनो मैं तुम्हे ग्यान सुनाता है प्रमातमान उनको कई दिन तक अपने द्वारा रती हुई सिरिष्टी का ग्यान दिया तो कहने का भाव ये है कि वो पौत जो सुकी टैनी लगाई थी कबीर प्रमेश्वर जी के चरणामरत से वाहरी भरी होगी थी उस टैनी ने एक बहुत बड़े वट वरस का रूपदार्ण कर लिया अब वो पूरा मंगलेश्वर गाउं भी वहां से खतम हो गया इदर उदर जाक है बस गये क्योंकि वो एक टापू सा है और उस टापू को नर्वदा नदी ने अपना दोनों तरफ से चारों तरफ से गहर रखा है वहां नर्वदा नदी नर्वदा धरिया दो भागों में बढ़कर आगे जाकर फिर एक होकर समुदर में गिर जाती है तो वहाँ टापू बना रखा था, वो टापू था वो, मंगले स्वरगाओं तो अब वहाँ कोई नहीं रहा, वहाँ जब टापूर में वो बदल गया तो बहार आके रहने लगे वहाँ अकेला वो वटवर्क्स रह गया उस वटवर्क्स के विशे में बताया है कि लगबग नौसो एकडमे के गूम पहल गया लगबग छसो वरस पुराणा वो वटवर्क्स आज भी विद्मान है, जीरन शीरन हो रहा है उसको अब लगबग डेड़ दो तीन एकडमे अब भी है और वहां कबीर पंथ का एक महंत पद से ये प्रमप्रागत वहाई का असरव है उस वटवर्क्स के नीचे ही बढ़ के पेड़ के नीचे है और वो केवल महंत पद भी इसलिए रखी गई थी कि ये यादगारें जो अदबुद लीलाएं गटनाएं गटी हुई है ये सुरक्सित रहें इस बिचली पीड़ी तक के कवीर प्रमात्मा के द्वारा की गई लीलाएं आज भी उनके अवसेश बकाया है तो अपने अत्मा उस वटवर्क्स को देखने के लिए हम चल पहले हम गए बांदोगड है बांदोगड के अंदर कुछ नहीं पाया वहां उनका द्रमदास जी का लड़का था नाराणदास वो प्रमात्मा की सर्णमा नहीं आया था फिर प्रमेश्वर कबीर जी ने धरमदास आदनी धरमदास साहिब जी को अपनी किरपा से साथ साल की उमर हो चुकी थी उनकी धरमदास जी की तब एक संतान एक पुत्र दिया था उस पुत्र से उसका वनस चला था और उस पूतर के साथ बड़ा बेटा हवेसा विरोध रखता था उसके साथ जगडा रखता था उसने वहां से छोड़ दिया था बांदोगड दूसरे छोटे लड़के ने कहीं और चलागा था कुदर्मालोगरा नाम बता आम पी में तो बांदोगड में वह हमारे साथ था वह मारा सेवक उसने बाद मा बताई दास को फेर यह बते हैं तो उसने जाकर के बांदोगड में जो मातमा से दिखें थे उनसे बात करी अलग से चरचाकर की ग्यानगून की बात्चित की फिर हम वहां से चल पड़े वट वर्क्स देखने हम वट वर्क्स पर पहुंचे तो वहां एक महंत था अच्छी गद्दी लगा रहे एक जुला के उपर बैठा हो और एक दो उसका सेवक उसको जुला रहा तो उससे उसने एकांत में बात करी हम कई दूर अपने बैठे थे उससे पूछा जी सार नाम क्या है सत नाम क्या है वो कहने लगया मुझे तो मालूम नहीं मेरे मामा जी की दुकान थी मेरे मामा जी रहा करता यहां पर महन्त, उसकी मर्ची होगी मेरी तलकडी की दुकान थी मुझे यहां बठा जिया, मुझे नहीं वालूम यहां क्या है इतना अवस्य है कि यह What Works के विशे मुझे जानता था, वाकि सार नाम के बारे मुझे नहीं नहीं ऐसे वह बांदोगड में उन संतों से पूछा उनने भी यही जवाब दिया कोई कुछ बतावा है, कोई कुछ ना बतावा है यह मुंतर है, यह मुंतर है फिर हम पहुंच गे, और कई सथानों पर गई बड़े-बड़े जो कभीर पंथ के थी तो सब जगे गोम के हम वापिस आगे माचल बच्चे देख लेंगे प्रमातमा की स्थान है, अच्छी बात है फिर आकर के उसने बताया कहने लगा जी, यह यात्रा मेरे लिए वर्दान सिध होगी मैं का वह ऐसी क्या बात है, बताइए के मैं इतना नालाएक और नीच विक्ती हूँ उसने अपनी सारी गल्ती मान ली के मैंने यह सोचा था के कभीर तो प्रमातमा है ही है कभीर जी तो इसमत कोई सक्रा है कोनी सारे प्रमाना आपने दिखा थी तो मेरे नोसक था कि जब कभीर जी भगवान है तो इनके पूरे मेंथड से कभीर पन्त के जो साधूसन्त है वो तो गरक पावेंगे कती सेिट्रेट पावेंगे वो तो परीपूरण होगे मैं भोला फिर भाई Tips क्या देखा अगर वो मैं भोला बैटा अगर वो परीपूरण होते तो दास ने ड़ले डोण की क्या जरूर थी क्या जरूर थी ये संग्रस करने की इस दास ने क्या जरूर थी फिर इस पंगे में पांजेंड की सारे सब को मैं बताओं इनका ग्यान गलत इनका ग्यान गलत और ये ग्यान साचा और सभी बोली आत्मा भी नो सोचे राम पाल नंदा करता है नंदक कुआ और साची बताओं तो उसने फिर बताया जी मैं ऐसे ऐसे किसी से पूछा माराजी सार नाम क्या है उसने क्या बताया कि आत्मा आटा ले लो एक कभीर पंती पुराणे आश्रम का साथ सत्र साल गा बुड़ा और नो कै आत्मा आटा ले लो और स्वांस के निकट कर लो और स्वांस से उस आटे में कोई इस डिस्टर्बेंश नाओने चीए बस ये समझे लो सार सबद है वो कैन लगया मेरा तीसा पेटा बर गया ऐसी दर्ड ता आई है बगवान ऐन तक ती नरे खाकी बेठे हैं किसी के पास भी कुछ को नी और फिर उसने बताई जी मेरे मन मैं इतना ना लाए को मेरे मन मैं य कोई बात नी यो तो आवेगा और इसका समादान भी बगवान करेंगे जिन पुन्या अत्माओं पर रह्म करेंगे वो दन है आज उस बच्चे को ऐसा दर्ड निश्चे हुआ इस दास के इस सारे ग्यान पर और उसका जीवन सपन हुआ ना ते फिर मार खा जाता कि तो पु अली आत्माओं के ऐसी समस्या और आवेगी है एक और परिवार था रादा स्वामी पंत से आया था सन दो हजार तीन में पूरा परिवार आया यहां पर दिख्या लेली क्रौत थासर में और अच्छी लगन से लगे रहे हैं फिर उनके मन में भी यही दोस पैदा हो गया सार गदी से सब मंदित संत बताए हैं कोई सिर्फ फिरा मिल गया उनको दामाखेडा के गदी का कोई भगत उसने बता दिया उनको के पूर्ण मोक्स चाहिए तो दामाखेडा गदी वालों से ही होगा कबीर साहिब ने उनको वरदान दे रहे हैं अच्छा उनको जाडा लान का परदान दे रहा क्या कनपीड दाड़नगा कबीर साइब नतन्यू बता रहा क्या जो सच्छा नाम देगा उस से मोक्स होगा सच्छ नामत है वन सच्छे नहीं नाद से होगा यानि आज तक किसी ने देख लो नाद वाले जितने यानि वचन के से उन से ही हमारा पंथु जाग नाम पाल तक कल दस पांचार वरस से लगया नाम देने हैं और वो तो बहुत प्रोणा बताया यहां से छोड़कर वहां चलेगे दके खान उन्होंने सत नाम प्राप्त हो चुका था सार नाम तो बालिक ने कहा था भी थोड़ा सा और रोसनी होलन दे फिर जल्दी दिया करे भी तो थोड़ा खेंच कर लेना है समय बढ़ाना है तो उन्हें जा कर पुछा जी ममने नाम दे दो दामा खेड़ा पहुंचेगा वो बहुत ठीक है बैठो नाम देते हैं उन्हें सुना दिया पूरा सबद हजर नाम अमर नाम पाताले सबसेंदू नाम यह अनसका काम यह है जो कुछ है जो कुछ है बस यही है अब वह वहाँ से द्हुस्यान नी बिल्ली ओकर आ गए उन्हीं फिर सकीम बना एक इसी सरी में बताया कि वहाँ कबीर चोरह है कहाशी में वहाँ परमसंध पाओंगे वहाँ टकेए खाई आख्किर में वह बगती से हीन होगे यहा तो बंदन बांद राखें पर अब ये सारे समाप्त करने पढ़ेंगे दा सारे समाप्त करेगा और ऐसा करतेगा इन सब को के इनके पास खकनी सब के जोड़े खाली करके दिखा दूँगा अगद देखो अब इस कबीर प्रमात्मा के नाम पर काल के बारा पंस दले और उन्हें का इतना विस्तार हो गया है कि कई करोडों की संख्या में कबीर पंसी है कई करोड लगवग 20 करोड से भी ज्यादा होंगे पूरे मिलाकर के भारत वरस में कबीर पंसी लेकिन है वो नकली संतों से प्राप्त ज्यान युक्त वो ज्यान पूरा नहींका ना उनके पास बगती मारगे अब उसी उन ही पंथों में से एक ओर पंथ पंप्या है जिसको पार्खी संत कहते हैं पार्खी पंथ अब अन्य जितने कबीर पंथ में जो बेसक वो काल से प्रेरित है नाम उनके पास यह थार्थ नहीं है लेकिन ज्ञान उनका बहुत कुछ ठीक है परमात्मा कबीर जी को वो मैतो देते हैं परमात्मा को मानते हैं और सतलोक सचखंड उन सत्थानों को भी मानते हैं लेकिन उनका नाम गलत है उनकी पूजा की विधी गलत है अपने अत्मा उन जैसे आप किसी को यह ग्यान हो जा कि इस विक्टी को यह रोग है और उस रोग का नास करने की औस्दी है नहीं तो उस ग्यान का लाब क्या उसका कोई यूज नहीं यह भी ग्यान हो गा कि इसको ये रोग है और उसकी औस्थी नहीं तो ये हमें सब को ग्यान हो गया अकमीर साहब के अग्मारक से, कि हम सतलोक से आये थे यहा फस गें, और यहां का काल भगवान है इसको एक लाख मानोशरी धारी प्राणी इन्यत खान का सराप लगया हुआ है तो हम सभी दुखी इसलिए हैं कि हम सतलोक नहीं गई सतलोक जाने से हमें सुख होगा लेकिन उनकी जो सिध्धान्त विध्धान है ये सभी कबीर पंथी जो हैं कबीर प्रमेश्वर जी को केवल सत्गुरु मानते है प्रमात्मा नहीं मानते है और प्रमात्मा को सतलोक में निराकार मानते है और वही रादा स्वामी वालों वाली थूरी के वहां प्रकास ही प्रकास है लेकिन वो ये मानते हैं कि वहां आत्मा उस परकास में घोमती रहती है परमात्मा पहले गुप्ट था फिर परकास बन गया परकास उत्पन कर दिया उसने अपनी दाउनी तरह फिर उसमें समा गया कुछ जैसे भी बक्वास करते हैं बेतुकी उसमें समा गया परकास में वो परकास चेतन हो गया परकास का टट्टू चेतन हो था बता परकास तो परकास ही है और फिर कुछ एक तो है यहां तक अपनी मन गरंद कहानी बना रहे हैं कि उसने परकास को परमात्मा ने फिर परकास को ऐसे उचाड़ा जब परमात्मा परकास में मिल गया उच्छाड़ा किसी ने फिर फिर वह बूंध उपर जैसे पानी को उपर उच्छाल दे वापस जलमे मिल जाती हैं तो जलमे मिली नहीं वह बूंध नारी नारी रहेगी सारी आत्मा बनेगी वह और फिर परकास में गुमंद और वहाँ आत्मा अलग रहती है उस परकास में जैसे मछली जल में गोमती रहती है ऐसे दक्के खाती रहती है ऐसे बटकती है ते टट्टू मोक्स होया कोई बात होई यह तो इस तरह की छूरी चलो ये जो कबीरपन थी है ये अस्तितो भगवान का मानते है सी है लेकिन इनके पास मोक्स मारग नहीं इथारत ग्यान नहीं सत्पुरुस का जैसे आमने आम के महिमा का ग्यान हो गया आम के कि कितना स्वादिश्ट फल है और उसका बीज है नहीं बीज आम के सथान पर बबूल का बीज दिया और आसा लगाएं बैठें आम की तो ये सारी ये बात बिगड़ी ये तो दसा है कबीर साहिब के उन बारा पंथों और उन से निकली हुई अनेकों ब्रांचों की और एक जो पार्खी पंथ है ये तो कत्ये नास्तिक लोग हैं इनका क्या विधान है कि एक तो येक मानते हैं कि जीव ही परमात्मा है बताओ जीव ही बगवान है और फिर कहते हैं ध्यान लगाओ और ध्यान की अंतिम उपलबदी ये क्या बताते हैं कि विचार सुन्य हो जाओ बैस ये अंतिम ध्यान की प्रागाड़ता है और जीव ही बगवान है ये ते इनका ज्ञान है और विचार सुन्य हो जाना ये इनका ज्ञान है इन ते कोई पूछन वाला हो बले पुरसो जब प्रमात्मा जीव ही बगवान है तो फिर साध ना की और ये आसरम बनान की ये पूछतक सापन की किया हो सकता रहेगी दो एक्षर की बात है के बगवान तो हैनी जीव ही बगवान है बताओ कोई बुद्धिमान विक तीस बात को स्विकार कर लेगा और उसने भी लाखों लोग बुका रखें मूरख बुना रखें अभी लास दास नाम का एक ये पार्खी संत कहलाता है बताओ इनको संत कहते आने भी सरमावा है अभी लास दास नाम का एक संत है इलहाबाद और कई सथानों को उसने आसर बना रखें एक बुरहानपुर नाम का एक सथान है सहर है और वहाँ इस पार्ख सिद्धान्त के बहुत से मात्मा रहे हैं बहुत पुराणा डिड़ सोवर्स पुराणा लगबग वो सथान है अब इनकी क्या थूरी है ये पताता हूँ आपको ये कहते हैं इस्वर परमात्मा कोई नहीं जीव ही ब्रम अर्थात परमात्मा यानि इस्वर है सिरिष्टी का कोई करता नहीं है जगत को ये बिना इस्वर का मानते हैं ये कहते हैं जब इस्वर है नहीं बगवान है नहीं तो ये परमात्मा रहीत मानते हैं इस सिर्शंसार को और सिर्श्टी को ये जीव को परमात्मा कहते हैं बताओ या कोई बात है जड़ा सी को इस बुद्धिमान की इन आदी संकराचारिय जी ने पच्छिस सो आज से दो हजार पान सो बीस वर्स पूरब आदी संकराचारिय जी का जनम होया था यानि इसा जी से पान सो आठ वर्स पूरब उस से में इस आदी संकराचारिय जी ने भी इनको क्या हुआ कि आठ वर्स की उमर में इन मप्रेड़ना होगी क्योंकि पिछले पुनकरमी प्राणी थे और ये जाफ से एक संत के जो गुफा में रहता था और छे मेने में या दो मेने में तीन में वो गुफा से निकलता था कि उसका बोल बाला सुनके आदी संकराचारिय जी वहां जा बैठे जब वो निकला उससे प्रार्थना की ज्यान सम्जण सम्जाने की तो उसने उटा पाठ पड़ा जिया उस बोली आतमा को कि जीव ही बिर्म है अब इस ही विधान को आग्गे परचार करने लगे आदी संकराचारिय जी जांसे हिंदू धर्म का ये जो ना उत्थान माना जाता है प्राकाट्य माना जाता है तो उसमें ये सब जगे जाकर कहने लगे अपने गुरु जी के भी धान को बताने लगे तो उसमें भी इतने वो दिमान विक्ती थे उन्होंने कहा कि हे मातमा जी जब जीव ही बिरम है तो फिर हम न करना के रह गया है हम आप बगवान है फिर क्यों दर दर अपना परचार करते फिर रहे हो आप भी बगवान और आप भी बगवान फिर हमारा करना के रह गया है अब ये बात उस आदी संक्राचारी है कि भी समझ मागी भी बात तो या भी ठीक है ये बात तो जची नहीं क्योंकि फिर गुरू जी उनके जीवित थे अब उस भी धान को साथ लेकर चलना गुरू परमपरा थी उसकी लेकिन उन अपनी सुजबूद से फिर कहा कि तुम स्री किरसन की स्री विष्णु जी की और स्री संकर वगवान की पूजा कर्यागरो या दया परमात्मा की थी यदि वो बात स्विकार हो जाती हमारे पूरूजों द्वारा तो आज कोई राम नाम डिनिया नहीं पाओ सारे नास्तिक हो जाते अब यही बीज इब बो रहा है यह अब इलास दास नाम का एक कबीर पंथी कवाव है कबीर पंथी कवाव है और कबीर साब के विप्रिस सारा ग्यान बतावा तो यह काल का पका दूथ है अपनात्मा ये क्या बताते है कि पर्मात्मा ये जगत जो है अन इस्वर है यान बिना इस्वर का है जीव भगवान हो गया तो श्रिष्टी का कोई करता नहीं तो इसका मतलब ये बिना भगवान के हुआ अब हमारी स्रीमत भगुत गीता क्या बताती है कि जिस विक्ती की ये सेटेटमेंट है कि जगत का कोई करता नहीं ये अपने आप बनता और विगडता रहता है यानि परले होती है फिर सती सिरिष्टी होती है अब उसके बारे में सिरीमत भगुत गीता में दिखाएंगे पहले इनकी सारी छूरी बताता है दार और ये पार्खी जो संत है ये नहीं मानते कि उपर कोई लोक है सत लोक है या कोई स्वर्ग लोक है ये नहीं मानते हैं कहता है ये सब कालपनिक बाते हैं और इनका ये भी मानना है, जैसे कोई परसन करता है, क्या परमातमा बगतों पर दया करता है, दुस्टों को हानी करता है, वो कहता है कि जब बगवान है यह नहीं, और परमातमा किसी पर ना रह्म करता है, ना कोई दुख देता है, वो कुछ नहीं करता है, परमातमा है यह नह आते होती हैं जो चातुर पराणी हैं चातुर पराणी चोर हैं और मूड बुगद है ठोट यह संतों के निकाम की इनके देगल जोट है अब ऐसे विक्तियों के पास भी जन समू बैठा है कमाल कर दिया यह बगवान कितनी सरदालों कितने डियोटी है आंख मीच कर बैठे हैं गुरु जी जो बता देते हैं, वो सही है, बिलकुल सही है, अब इतने चतुरते ये संत पद पर प्राणी होते ही है, कि एक आम जन साधान तो कोरा कागज होता है, उस पर कुछ भी लखे दे, उसमत वही अंकित हो जाते हैं, तो इस परकार, वो लाखों लोगों को डवोए ब बैठा है, अब देखना, ये है स्रीमद्वगुद्गीता, और जैद्याल गोइंद का नाम इसका अनुआदक है, और ये कौन सी है, पद्छंद, पद्छेद, अन्वे, साधान भासा टीकासित, ये इसका नाम है अनुआदकरतान, इसका यो नाम लेख रखे हैं, और देख ये है अज्धाय नमर सोला, और स्रीमद्वगुद्गीता, और इसका सलोक नमर साथ से सुरू करेंगे, अब गीता ग्यान दाता कहता है, कि मैंने उपर तो बता जिया, देवी परकरती वालों की जो जानकारी दे दी, अब दूसरी असुरी परकरती वाले हैं, वो दो परका के विखती हैं, तो असुर सभाव वाले मुनुष, ये सातमा सलोक में, असुर यानि राक्सुस, सभाव वाले मुनुष, परवर्ती और निवर्ती, इन दोनों को भी नहीं जानते, इसलिए उन में, ने तो बहर भी तर्गी सुद्धी, और ने स्रिष्ट आत्रन है, और ने सत्वासन ही है, वो सत्ती बात नहीं कहते हैं, वो बात को घुमाते हैं, जूठ बोलते हैं, अब आठमे सलोक में देखिएगा, अध्याय नमर सोला के आठमा, वे असुर पर करती वाले मनुष कहा करते हैं, कि जगत आश्रे रहित है, सर्वता ऐसत है, और बिना इस्वर के, अपने आप केवल इस्त्री पुरुस ये नर्मादा के सेयोक से उत्पन है, केवल काम ही इसका कारण है, इसके सिवा और क्या, नौमे में कहा कि इस मिठ्था ग्यान को अवलंबन करके, जिनका सभाव नश्ठ हो गया है, और जिनकी बुधी मंद है, वे, यानि डड़मती, कुकर्मी, उगर कर्मना, उगर कर्मना माने नकम में ये बकवाद करने वाले कुकर्मी मुद्थ, जगत के नास के लिए ही समरत होते हैं, परगट होते हैं, इस तार सिये, अपना अत्माँ, इस पुवित्र, शिरिमत बहुत गीता नहीं सफ़श्ठ कर दिया, कि वो राक्सत सुभाव, असुर सुभाव के विक्ति होते हैं, जो ये कहते हैं कि कोई बगवान नहीं, यानि सिरिष्टी अन इस्वर है, ये जगत अन इस्वर है, इसका कोई बगवान नहीं, अब ये जो कबीर पंथी, कहलाता है, वह ये तो इसको कबीर पंथी कहती हुए दास को तो सर्म आती है, लेकिन इनके ग्यान को सारवजिनिक किये बिना जनता को समझ मनियावे, कि ये कितना मिथा ग्यान परचार करें, इस अब इलाश दास जी ने एक गीता सार दिखा है, इससे कोई पूछता है, जैसे इसके भगत काफी यहां आता आये थे, हमसे मिलते रहते थे, उनसे वारता होती थी, होती रहती है, तो वो क्या बताते हैं, कि वो अब इलाश दास जी ने बड़े कोई सेंकड़ों पूस्तक बना रखी है, और एक गीता सार भी बना रखा है, वो गीता सार पर दादा आसने, यह चातुर प्राणी होते हैं, जो इनके इस अज्ञान विधान में उल्टी सुल्टे करके जो समर्थन इनको महसूस होता है, उनको तो यह ले ले लेते हैं, अपने परमान में बाकी सलोक छोड़ देते हैं, शिरीमत बगत गीता में साथ सो सलोक हैं, और इस बने प की छोड़ दिये, फिर यह ऐसे विक्ति अज्यानी पुरुस क्या कहा करते हैं, कि यह गीता में मिलावट है, और सही सार निकाल का अमने दे जिया, गीता सार, यह सही गीता है, देखाओं आपको इडिके, देखेगा, यह एक पुष्टक गीता सार, अब इलास दास, इसके पूरा डिटेल दिखाएंगे यहां से, यह प्रकासिक है कबीर पारख संस्थान संत कबीर मारग परितम नगर इलहबाद से, यह वहां से छपी है, पहली बार सन 1905 में, उत्तुरा को जो गई है, मुद्धा कब से यह विस घोल रहा है समाज में, 1905 में पहली बार से पी थी, और मुद्र के एंडियन प्रेस प्राइवेट लिम्टिट पन्ना लाल रोड इलहबाद, अब दिखाता हूँ आपको, इसकी कलावाजी देखियो, वाहाँ, एक तरफ तो यह कहते हैं, वगवान किसी का बला बुरा नहीं कर सकता, और फिर गीता सार के, आठ प्रिष्ट पहें, यह क्या कहता है, यह क्या कहता है, विलस दास, सारा किस भुमी का लिखकर यह क्या कहता है, गुर देव सबका मंगल करें, और यही सुपा कांक सा, बता, एक तरफ तक है, हैयू, कि वगवान कुछ नी कर सकता, फिर गुरु देव तेरा मंगल करेंगे तेरे गुरुजी मंगल करें सब का बला करें एन की दो गली बाते कहीं सिर पैर नहीं पाओगा भी तो सटाट है इसकी कलावाजी दिखाता हूँ ये दिखिएगा अद्धाय नंबर सोला का इसने अनुवाद किया है अपनी इस गीता सार में अद्धाय सोला और ये गीता सार इसने एक से लेकर ये छटा सलोक है ये छटा सलोक है इसने क्या किया है इसकी देखों कितनी कलावाजी है यहां से दिखानी पड़ेगी थोड़ी इस चतुराद्वी ने केक रख्या है इसने खुद अनुवाज किया इसने क्या लिखा है जो ये पुष्टक दास ने अभी आपको दिखाई थी गीता प्रेश गोरुपुर से परकासित है इसको इसमें से कहा कि मैंने अनुवाद इसमें तलिया इसका अनुवाद अनुवाद ले रहा है फिर अपनी उस अज्ञान विद्धान को अपने अज्ञान विद्धान को सिद्ध करने की कूचेश्टा की ये देख ये आपना भी देखा था ये गीता है गीता प्रेश गोरुप से पद छेद इस गीता का ये नाम है पद छेद अनुवाद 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 है गीता प्रेस की अनवे पदछेद वाली गुट का गीता अर्थ समझने में सायक हुई है यानि इसने इस से अर्थ लिये हैं सायक हुई है पर्तेक्स और अपर्तेक्स में जिन की रतनाओं के सहयोग से मेरा ये कारिय पूर्ण हुआ है उनके परती में हर्दे से कर्तज हूँ यानि इस पूस्तक से इसने अनुवाद लिये है और अपनी अज्ञान सोच को उस विधान को सिध करने की कूचेश्टा की है अब हम आते हैं इसके दोवार अनुवादी तोल में जाएगे और सत्र में सलोग में ये गीता सार है ये गीता सार और पिर्ष्ट दोसो तीन पर अब सात्मा सलोग इसने कैसे किया है असूरी सभाव वाले ये नहीं जानते कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए उनमें ने पवितरता होती है और ने उत्तम आचन होते हैं और ने तो उनमें सत ही होता है सत नहीं सत भासन इसमें सत भासन लिखे है सपष्ट अब आगे देखो आसुरी सभाव वाले यह नहीं जानते कि किसी किस कारिय को पर में परवर्थ होने से बलाई है और किस कारिये से निवर्त होने ओना चाहिए तथवा कर्म मारग क्या है तथवा त्याग मारग क्या है वे कर्टव एकर्टव बुद्धी से हीन होते हैं ठीक है यहां लिखा नीचे इसी में उनमें सत्ता की बहुत कमी होती है असुषबाव के लोग होते उनमें सच्ट ताक यानि सचाई नहीं होती उसकी बहुत कमी होती है दोसो चार परिष्ट पे गीता सार है वे कहते हैं कि ये जगत मिठ्था तथा आधार रहीत है इसका कोई ईस्वर नहीं है ये अपने आप पैदा हुआ है ये केवल भोगों के भोगने के लिए है इसके अतिरिक्त और क्या है अब देखो इसने फिर आग गया अब ये तो नुवाद न्योकान नो ले लिया गीता प्रैसवादों का ये भी इसने ये बकवाद सुरू करिया अपनी तरफ से इस लोक में वास्तों में जो लोग किसी परकार चेतन सता नहीं मानते वे लोग जो लोग संसार के के और भोग की वस्तु मानते समते हैं दुराचार में लगे रहते हैं उन्हें आशुरी संपदा युक्त कहा है जगत करता इस वर नहीं मानना आशूरी संपदाग नहीं यदि वह अध्धातमवादी या सदाचार परियान है अब देखो ये क्या कहना चाहता है गीता जी के इस लोग को इसलिए इसने लेना अनिवारिय समझा कि कहीं तेरे चेले पीछे ते कोई पढ़ ले और इसकी पहले लिपापोती कर दूँ ये क्या कहना चाहता है कि असूरी सभाव के लोग वो नहीं होते जो सिरिष्टी को बगवान रहित मानते हैं वो नहीं होते वो होते हैं जो दुराचारी होते है जो शिरिष्टी को जब इसमें सभष्ट लिख दिया गी ताजीम है कि जो इस परमात्मा रहित मानते हैं शिरिष्टी को कि इसका कोई करता नहीं है अनिस्वर उसी को कहते है तो यह कह है यह तो बात ठीक है कि ताम लिखा है कि असूर्स पहाववाले इस 스व्अ फन रहित मानते हैं पर्मातमा इसका है इसका करता नहीं मानते ये ये कहना चाहता है कि गीता जी के इस स्वुल में जाय, साथ से लेकर नौ तक है इस में उन लोगों को असु याने रख्शसलबा व को है कहा जो बगवान इसका करता नहीं मानते इस वरका उनके लिए कहा है जो दुराचारी है इसमें सपठ लिखा देखिए पड़क है आपको दिखाते हैं क्योंकि पुना आत्मों इनकी अंग्रे जीव दास समझ सके हैं इन बोले बाले आत्मां को तिन गुम्रा करी रखा कई सेक इसमें सपठ लिखा जाये के आठ्वें स्लोक में कहा है यह वे आसूरी परकर्टी वाले मनस्यायनि राक्सस अभाव के विक्ति कहा करते हैं जगत आशरे रहीत है सर्वता एस्थ और बिना इस्वर के है बिना इस्वर के बिना इस्वर के अपने आप हिष्ट्री के से योग से उत्पन होता है अपना अत्माओं इब उन राक्स सुभाव वाले विक्तियों में से एक गोण ये भी है कि जो परमातुना को बिना इस वर का मानते हैं और ये लिपा पोती क्या करने की चेश्टा कर रहा देखिए और फिर क्या उधार लिया इसने गीता देखना गीता सार अब लास्दास का गीता सार ये देखिए अध्याय नमर सोला के इसने थोड़े से सलोक लिये हैं उनमें से ये गीता सार परिश्ट नमर दो सो चैर पाए गया है ये क्या कहिना चाहता है कि जगत करता इस्वर ने मानना जगत का करता इस्वर ने मानना असूरी संपदा नहीं ये अपनी लिपाप होती कर रहा है कि अपने को टालना चाहता इसमें से और फिर क्या बताता है कि वास्तों में ये क्या बताता है कि यदी वह ऐस अध्धातम वादी या सदाचार प्रियान है यानि अध्धातम वाद विए ना जो बगवान जो बगवान देखो अज़धातम किसे कहते हैं परमातमा की वारे जानकारी यह कैना चाहता विलास्दास के जो परमातमा का करता नहीं मानते और जो अज़धातम यानि मार्ग में लगे हुए हैं वो असुर सुबाओ के नेक है गीता है बता इसका जात्म खाक रहे गाए जब नों का बगवान है इनी टट्टू है जात्म रहे गाए फिर क्या बचाए जात्म फिर इसके पास और फिर आगे क्या कहता इसी के पॉइंट पर देखना आगे इसी दो सो चार प्रिष्ट पर है वास्तों में तो जगत अनादी है इसका करता खड़ा करना ये मन की कलपना है कर दिया सपरेट अभी लाजदास जी ने कि इसका कोई करता खड़ा कर ले किसने कोई बनाने वाला है तो ये केवल एक बनावटी बात है कलपना है इसवर लोगों के मन का कालपनिक दीपक है यहनि बनावटी बाते हैं सारी उसकी आशकता तब समाप्त हो जाती है जब सव रूप ग्यान रूपी सुर्य हर्दे में उदित हो जाता है ये सव ग्यान के बताओं है कि ये मान ले मैं सरीर नहीं हूँ आड़ चाम का पूतला सरीर है इसमें ये रक्त घूम रहा है और जीव तो इससे अलग है बस ये इनका अपना सरूप मान ले वो मुक्त हो गया और फिर समाधी लगाना बताते हैं कि समाधी ऐसे हटता चला जाए तो सरीर नहीं है तो रक्त चाम का पूतला नहीं है तो मन भी नहीं है तो कती स्वन हो जा यानि माइंड लेस मेन हो जाने के बाद ये मुक्त मानते हैं जो इस्वर नहीं मानते, करता नहीं मानते इस्वर को, कोई दुराचारी हो और इस्वर मानता हो, तो क्या वहे देव हो जाएगा, और यदि कोई इस्वर तो नहीं मानता, यानि इस्वर तो नहीं मानता हो, परन्तु उसे सवरूप ग्यान, आतम ग्यान हो, तथा वहे सदाच तो क्या हुए असुर माना जाएगा देख ये अपने चेलों को दड़ रखने के लिए के तेरा दामन थांबे रहें ये छोड़ना जाएं ये सिद्ध करना चाहते हैं के ये जी गीता जी के सुड में द्याय के साथ आठ नो में वरनित इस विवरन के आधार से केवल उस व्यक्ति को जो इस वर नहीं मानता हो उसको असुर सुभाव को नहीं माना जा सकता असुर सुभाव का क्योंकि दुराचारी व्यक्ति और बगवान मानता हो ये कह रहा है अ वो क्या अच्छा आदमी हो सकता है देव हो सकता है दुराचार करता हो और भगवान की बगती करता हो भगवान को मैं आस्था हो आस्थी को तो क्या वो देव हो सकता है इसलिए इस गीता अध्याय नमबर 16 के इन सलोकों में यही अर्थ मानना कि जो सर्ष्टी का करता इस वर ना मानता हो और अज्धात्मिक हो तो उसके बारे में थोड़ा कहा है तो तेरा ज्धात्म लिएन झ्छाक हे जब जीवी घगवान है। ञगदा भी घगवान कु टावी घगवान फिर क्यों दुनिया को मुर्ख बनाई बैठा है ये आलत है न कबीर साहिव को तो इस जड़ से नाश करना चाहते है काल के दूद्AB और ये दीमक है ये दीमक है इस परबात्मा कबीर जी के ये कीडा है कबीर पन्थ में इसका नाश करने के लिए इसका जनब हुआ है ये सब्श्च किया गी बीज़क ज्यान को ये क्या समझेगा जब इसने ये फाइनल है कर दिया वगवान नहीं तो उसके विशे में सुक्सम वेद में कहा है कि बीज़क की बाता कहें ये बीज़क नाही आत ये पिर्थवी डूबन उतर रेका कवी ठीवात अब देखो फिर देखिएगा ये देखो कि वास्तों में तो जगत अनाधि है यह अभी लाश्दास के विचार, इसका करता खड़ा करना मन की कलपना है, यह इसका कोई भगवान नहीं है, इसके रचने वाला, इसवर लोगों के मन की कलपना है, और यहां देखो, जगत करता इसवर ने मानना, असूरी संपदा नहीं है, यह दीव है, अध्यात्म वादी यह सदाचार प्रायन है, यह अपनी लिपा पोती कर रहा है, अपनी आरती आप पैसाजय भी हो, कि जो भगवान जगत का करता इसवर नहीं मानते, वो असूर सूबाव के नहीं कहे जा सकते, यह जी उसमें अध्यात्म वाद है, अध्यात्मिक है सदाचारी, और फिर यहां क्या कहता है, कि कोई मुनश दुराचारी हो, और इसवर मानता हो, तो क्या वो बलाव्यक्ती हो सकता है, क्या वो देव हो जाएगा, यदि कोई इसवर ने मानता हो, यानि अविलास दास, परन्तु उससे सवरूप ग्यान हो, सवरूप का ग्यान हो, आत्म ग्यान हो, तो वो सदाचारी हो तो वह क्या असुर माना जाएगा अब इसके इस इसके इस जगत का करता ने मानना असुर संपता नहीं यदीव है अज्धातम वादिय सदाचार फिर कहते हैं कि वास्तों फिर क्या बता है इसने यहां बता है कि वास्तों तो जगत अनाधी है इसका करता खड़ा करना एक मन की कलपना करता है निए वगवान नहीं है कोई और ईस्वर लोगों के मन की कलपना ये तही उसकी आुँ सेक्ता समाप तब समापत हो जाती है जर उसको सरोग का ग्यान हो जाता है फिर ये कहता है कि कोई मुनस दुराचारी हो और इस्वर को मानता हो तो क्या वह भलादमी हो जागा देव होगा और जो इस्वर को नहीं मानता हो इस्वर है नहीं और प्रंत उसको सरूप ग्यानातम ग्यान हो सदाचारी हो तो क्या वह असुर होगा अब इसकी इस पॉइंट को के जो भगवान को मानता हो और दुराचारी हो यह कहता है वो के बलादमी होगा देव हो सकता है अब गीता जी से इसका खंडन करते है नौमे अज्धाय के तीसमे सलोग में इसी स्रीमत भगत गीता में यह सपश लिखा के है अरजुन अतीसे दुराचारी विक्ती भी हो और उसकी वगवान में आस्ता हो उसको साथ दो समझना चाहिए बता इस नकली का है कोई ग्यान है यह देखो श्रीमत भगत गीता और यह तो गीता पर इस गोरफपुर वालों की और उसने इसकी नकल लागा अपनी वकवाद गड़ रखी सारी यह देखिएगा अज धाय नमबर नौ और इसका सलोक नमबर तीस में कहा है यदी कोई अतीसे दुराचारी भी अनन्य भाव से मेरा भगत होकर मुझ को भजता है वैसा दुही मानने योग है अब बता तो यह बेईमान विक्ती है इनोंने जनता के उधार से नहीं काल के जाल में फसान का ठेका ले रखे अब सुक्सम वेद में कहा है के कुष्टी हो वैसंत बंदगी कीजियो हो वैस्या के विश्वास चरणचत दीजियो परमात्मा ने कहा है यदी किसी भगत के कोड भी लाग रहा हो कितना ही उसको दुख हो कर्म का और वो भगती पर लग गया है तो उस ते हेट ना करना उससे नफरत ना करना उसको भी प्यार देना वो भक्ती कर रहा है, वो भक्त हो गया और वैश्चा का विश्वास बगवान की सरदा हो, बगवान को मानती है वैश्चा कहते हैं चल्ण चित दीजिए उसकी किस्मत सराई है उस बेटी की ठीक है कर्म के आदार से कोई कसाई बना हुआ है कोई डाकू बन गया कोई सरावी कोई कुछ तो एक जब इस मारक पर लग गई है विश्वास से तो बुराई भी छुटेंगी और ये क्या क्या कह रहा है कि कोई अतिसे दुराचारी विक्ति हो वो क्या देव हो सकता है इसलिए अब हिलास दास को नहीं कहा आइस गीता में रा अकसस है उसको कहने की जरूत को नहीं हो तो पसू में पथर में असमें क्या अंत्र है जब इतना जडमती विक्ती है कि बगवान नहीं है और फिर क्या है मेरा शरह हो नास कर दिया इसा इसे नकली उन बठा बठा दिया अध्यातम मारक का अपने तरफ अपने हिसाब से नों अभी तक इस मानों के पास कोई ऐसा विकलप नहीं था जिसने कोई तुल ना कर सके तो दास ने ये तुल ना करनके आई एसाई मारक के बटे दे दिये बाठ अभी नमेंटाम तोलांगे और इनके सब की ये कोई थली ये थैलेट खाली करके दिखा देगा दास ये के बर रहे हैं लिख रहे हैं के उपर रहे जो इन विक्ती नो के वगवान है नहीं अब परमात्मा कहते हैं ऐसे विक्ती परमात्मा के दुस्मन होते हैं द्रोही हैं इसने गीता सार में, कैसी चाल कलाबाजी दिखाए है। दिखाते हूं आपको इसने कीता सार बनाया विलासिदास जी ने राहि ने देखिएगा आठमे का रवाह जो विक्ति स्री भगवान ने कहा जब जीव भगवान है तो यो भगवान किता गया फिर जो विक्ति मर्तु के समय में केवल मेरा ही समन करता हुआ शरी त्या कर जाता है वो मेरे शुरूप को प्राथ होता है इसमें संदे नहीं अब इसमें अपने अडंगा आड़ा इसने याँ पर छे और साथ ले लिया च्छे तक ले लिया और साथ तक ले लिया यह देखो और फिर आठ मां भी ले लिया इसने क्या लिया है यह पारत जो मुनस अब भ्यास दोरा मन को योग में लगाकर परंद्यू पुरुसका निरंतर चंतन करता रहता है वह चित को अनैतर नहीं बठकने देता है वह है उसको पराप्त करता है अब बता इसम गीता में एक तो गीता ग्यान दाता खुद कह रहा है आठ में जाय के पांच और साथ में तो अपने विशे में और आठ में के आठ में और नो में दस में किसी और के विशे में कह रहा है आगे द देखिया तू पकड़ा जागा बस आठमा मगोल मोल कर दिया इसका अथारत अन्वाद नहीं है ये इसने फिर नो से तेरा फिर छोड़ दिये जहां यू पकड़ा जाना था वो त्याग दिये अगल ले लिये अच्छा ये नो में में देखो अध्याय नमबर नो गीता सार का छोड़ दिये वारत देवता 21 से सुरू कर दिया ठीक है और फिर 22 से 27 छोड़ दिये एक लेके 22 से 27 छोड़ दिये देखो अब इसने सीद्धा कित सलांग मारी 28 पर आग्या समाप्थ कर दिया इसने इती कर दिया और इसमें 30 इसमें सारे 29 से फिर 18 लेकर 29 से 34 छोड़ दिये कुल स्लोक 34 है परमान में लिए दो और छोड़ दिये 32 हर योगीता का सार बना दिया अध्यावा देवता श्रीमत वगुत गीता अध्याय नमबर पंदरा के अंदर और विलकुल निरनाय ग्यान है इस अग्यानी विक्ती ने इस दोखेबाद ने बेईमान ने परमातमा के दुसमन ने ये देखीगा क्या कर रख़या है अध्याय नमबर दस का इसने केवल टोटल कुल 42 सलोक हैं दो परमान में ले लिए 40 छोड़ दिये अध्याय दस का चैर और पांच ले लिए इती शिरी कर दिया ये इती कर दिया रवा देवता अब ग्यार मान ले लिया ग्यार मान में कुल 55 सलोक हैं एक ले लिया चमन छोड़ दिये वारे देवता ये 55 पच्पन ले लिया बाकी सारे छोड़ दिये ये इती कर दिया ऐसे ही सब में कर रख्याइच ने बाकी कुछ एक बता जिता हूं आपको जाजा ने अब पंदर में हमें देखो इसकी कलावाजी गीता सार है इसका ये और गीता धाय पंदरा के सलोक एक से टाइच जो चार, तौथा साथ यो छोड़ दिया, पांच और छे ले लिये और बारा से बूस छोड़ दिये और बारा से आग़ए ठोटल छोड़ दिये, जिए देखो रम दर में दायका, इस ना पंदर में सीका उरू कर दिया, इय है रहे तारर गजब हो जो माल था जो अ एक से लेके चार में निरना एक ज्ञान है उर्द्व मूलम अध्य साख्म उपर को जड़ और उपर को जड़ और नीचे को तिनूर गुरुपी साखा वाला लटका हुआ उल्टा लटका संसारुपी वर्क से है और जो व्यक्ति इसको सभी पार्ट में जानता है सभी भागों को जानता से वेद विद वो तत्व दर्शी संत है और ये कबीर पंथी को आवे कबीर साहिब की वाणी से परिचितनी प्रमेश्वर ने अपनी वाणी में अमरवाणी में लिखा है अक्सर पुर से पेड है नरजनवा की डार और तिन्नो देवा साखा है ये पात रूप संस पो जायें अब इसमें इसने केबल पांसमा ले लिया एक से चार छोड दिये और चपा ले लिया ये देखो चपा ले लिया ये धेखो चपा ले लिया प्रेश्टर ले लिया, उसके बाद इसने आठमा, आठमा भी ले लिया आठमा भी ले लिया और फिर नुमा ले लिया, साथमा छोड़ दिया, दसमा ले लिया और गैरमा भी ले लिया गैरमा, यहां खतम कर दिया, भैस, ठीक ही वारे देवता और चोत्ह जए के एक से सोला छोड़ जिये जा निरनाग ग्यान था सारा निरनाग ग्यान दे रख़ा कि तूं यद्य हथ योग करेगा तिरह नरवा क्यों करोगा अर यह थूग बतावा बेलाच दाश जी यह थ्योग बतावाई इह बगवान है इनको प्रमात्मा के ये तो प्रमात्मा के दोसी हैं अपरादी हैं और कहते हैं पापी परबाद ना बैटो मुख़ देखें पाप लगजा का नो दस मास गर्वतराश दी धिकार जनम उसकी मा का अब इस अब इलाश दास जी ने तो ऐसा काम कर दिया चतुरता दिखा के एक समय एक राज़ा ने मैल बनवाना था अपने मंत्री की ड्यूटी लाज़ी वाई बढ़िया मकान बढ़िया सामान लगवाना अपनी देख रेख में अब मंत्री जी ने बढ़िया कारीगर्ड खोजा उसने नीम रख दी शरू कर दिया मकान बनाना फिर कहा के मंतरी जी अब छट देने के लिए काट वो लाने पड़ेंगी कड़ी और सतीर तो मंतरी जी बोला भी चल लेया अपना बड़ी अमाल चाट के वो लेया कड़ी और सतीर लेया एक उड़न बीम उड़न बीम होता था सतीर काट का बहुत मजबूत अरचंदन का सारा क्योंकि राज़ा का मेल बने अब वो एकांट सत्थान पर अलग रखवा दिया सारा सामान दूसरे मकान में और जहां मेल बनाना था वहां उसकी कर्ष्ट्रेक्शन शुरू कर दी उस मिष्ट्री ने राज ने उदर से मंत्री जी ने सोचा कि राज़ा का काम है किसी और अच्छे कारीगर्द में दिखा लेता हूँ और इस उपर के जो छट के उपर दारंदार होता है और सतीर एक वेरी इंपोर्टेंट बता है इसका कि सतीर के उपर ही सारा कुछ दारंदार होता है सारा लोड सतीर पर ही आता है ये उस मिष्ट्री ने बता जिया था कि जी बढ़ या सतीर लेना पड़ेगा क्यों सारा लोड इसी पर आता है तो मंत्री जी ने सोचा भी राज़ा का मामला है कहीं सतीर कमजोर और कोई खराब ना आ गया हो, किसी और कारीगर न दिखा लेता हूँ, वो और अन्ने राज बुला लिया, उस राज को यानि मिश्टरी को, लकड मिश्टरी को दिखा कि भी देखना यह सतीर ठीक है ना, अब यह बेइमान होता है का दाना लाइक सा, उसने सोचे अपनी पर ग तो कती बहुत खराब है, इसको मैं करता हूँ ठीक, अक हां भाही करते ठीक, जो लेगा पैसे मैं दे दूँगा, वो लेया, रंदा ठाक है, अल्ला गया, उसने गिसाने, दो दो इंच तार दिया, दोनों तरफशे चमकाई दिया कती, अग देखो यह ना, गुनिये में, मं अंत्री जी ने सोचा, भई देख, किसी बात बिग्ड जाती, अगर नों का नों रख देते, सत्पतर रादा डाट मारा हो मेरे पै, उसने सोची, एक मिस्त्री नों और दिखा लो कि दे फिर भी कसर रहेगी हो, वो एक और बुला लिया, उसे कहा के देखना, मिस्त्री जी स लगा रंदा लगाने, अब संका होगी मंत्री जी को, कि वया तो बात बिगड जाती, जेख, दूसरे ने भी दूसी मत तरू ठीकाड दी, फिर उसने तीसरा बला लिया, उसने उसके निरेक्षन चार पांचा बेकरवा दिया, और सब ने दो दो इंसतार दिया, दोनों लगा, अब जब उस मिस्त्री ने चनाई जो कर रहा था कंस्ट्रेक्शन, जब छत लेवल पर पह पांच गी दिवारें, जब उन बेलदारों से कहा, कि वाई जाओ, सतीर लगा उठाके, वब्ये, जे दस देने, दस बारा, पंदरा, अग लगा सतीर उठाके उतना भारा थ दो फुट और दो फुट वाई, दो फुट कार कम से कम, पंदरा शोड़ा फुट, बीस फुट लंबा, तो पंदरा बीस गए, उठाने के लिए बेलदार, वहां जा के देख्या उन्हें, मंत्री जी से पूछा जी, हमने वो सतीर चाहिए, कारीगर बंगावा है, मंत्री ब खाली, अब वो कारीगर के पास जा के लगे ले, वह कारीगर सतीर ले, वो देखर नकम्यों, मने तो सतीर बंगाया था, तुम तो कडी ले आए, अब साथ साथ मंत्री जी आगे, मंत्री जी क्या कहता है, कारीगर तने तो मेरा पर डाट मरवाजी होती, इसमत गणियत पर बलाए मना, और उन न यो सतीर सही सैट कर दिया, इनन नास कर दिया, इसका दे, बताए कडी बना गए दर दिया, मूर खाने, पर बूतागे बुक्या ने, पांस-पांस रफिय ले गे, और उसका नास कर गे, अब वो मत्ते मात मारा, उक कारीगर नहीं के करूं बता, यो बठा बठा गे, इसका फिर और सतीर लाया गया, और तब वो मकान राजा का बना, तो पुन्या अत्माओं ये ऐसे नीम हकीम है, इननोंने सत्गरंथों का ग्यान था नहीं, और सतीर की कडी बना दी, साथ सो शलोकों की गीता को, अरित इतने काट कर नहीं के 383 बड़ी हवा की नकली, वाँ भई वाँ, अरे वाँ बले मान सो, तुमने तो यो नास करण का ठेका ले राख्या, इसा जातों मारग का, अब ये विक्ति, ये पार्खी जो संत है, ये विलास दास जी से, तो इसके भगत बताते हैं, के इनोंने बड़ी पूष्टक लिखी हुए, वेध क्या कैते हैं, एक बहुत बड़ीा पूष्टक है इनकी, वो दास ने पड़ीज कि पूष्टक वेध क्या केते हैं, और ये क्या कहता है, कि मैंने वेधों को पढ़ा हराज मी पढ़ता रहता हूं, और इससे पूछा कि वेदों में परमात्मा निराकार बताया है, बिला नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ है नहीं इसमें, फिर इससे किसी ने प्रसंद किया, कि आप तो कहते हो कि परमात्मा कुछ लाभानी नहीं कर सकता, यानि किसी के, इसे के पूछा, पूछते हैं जैसे इसका विद्धान है, ये भी खुद बताता है, इसकी पुस्तव में लिखा है, कि परहरब्द के कर्म, यानि किस्मत में लिखे हुए दुख, सुख, जीव को भोगने ही पड़ेंगे, इसमें कोई परिवर्तन नहीं हो सकता हर्युनियों के मने वेद भी पड़े हैं, इन खाक वेद पड़े, अब दिखाता हूं वेदों में क्या कहा है, वेदों मत ये लिखाक परमात्मा घोर पाप का विनास कर दीता है, ये देखेगा ये दुर वेद, और ये महर शिदान सरस्वती द्वारा इसका अनुआद है, परकासक हैं, सार्वादेशी कारिया परतीनी दी सबाग दो पटा पांस मेर शिदान दोन रान लामेदा नहीं दिली के, दिली से, और ये यहां से चपाया, प्रिंटरिक्स पंदरा सो दस प्टो दिया, उस तर्याग नहीं दिली से, आठ में अध्याय का, और तेर मास लोग और तेर में दिली से, आठ में ज्याय का, तेर म आश्ट दस उग, इस में क्या लिखा है कि देव करते से, अतम करते से, अब ये 241 पर आप इसकी संस्क्रित पड़ दी है अब 242 पर इसका अनुआद है 242 के ये इसमें क्या लिखा है कि हे सब के उपकार करने वाले मित्र आप दान देने वाले के अपराद के विनाश करने वाले है अब कुना अत्माओ ये तो सारे के सारे जितने संतर महनतराचारियर संक्राचारियर ये महरेशीर ये संतर अविलाशदास जैसे तो ऐसा काम कर दिया है नहीं मेरे साथ में एक विक्ति था वो किसान था और अकाल गिर गया उसने सोचा वे खेती में तो काम गुजारा चला नहीं तो कोई और दंदा कर ले उसने क्या सुरू कर दिया ये चाकी राण का काम ले लिया उसने दो वसोली खरीज दी वो कट कट करन की और चाकी राण का काम उसने सुरू कर दिया अब पहले चाकी कैसे आ करते हाथ से चलाने वाले जो चक्की पत्थर की होती हैं उसके पाट होया करते तो होते हैं भी भी गाओं मत बहुत हैं और वो घिस जाते थे चलते चलते तो उनको ऐसे समझदार सा वेक्ति उनको चाइंड दिया करता चाटे मार देता वो फिर से वरकिंग ठीक हो जाती उनकी तो उसको चाकी राणा काया करते हैं अब उसने कदे कभी काम किया नहीं था पहले जनमूर्द करी एक गाओं मत आके हैं उसने आवाज लगाई के चाकी ठीक करवा लो एक बुढिया बोली भाई आजा च चाकी ठीक कर दे मेरी अग ठीक है ताई बता कौन सी है भाईया देख ले उसने उतार के पाठ रख लिया बुढिया कहने लगी भाई मा कुवेत पानी ले आउं जल कुवे से दूर दूर कुवे आकरते गाओं में और आप इतने यचाकी ठीक कर दो का च्छा ताई जा एक काम मिल गया तो यहां कोई आया है नहीं है इपताई तो उसने माड़ी सपीड भी पकड़ दी वह दो चार मारे गदाए गद वह पाठ टूट गया उसने सोची वह यह तो बात में गड़ी बुडिया चवन नहीं दे नहीं और तू भाग ले अपने सारे ओजार उठाके और जो नीचे वह बैठा था उपर एक पातर था मिटी का मटका छोटा सा उसमें घी डाल रहा था बुडियान गर्म करके गर्मियां का दिन था और मिटी का मटके में घी बहुत बढ़िया पांच-दस किलो अब वह जल्दी में उठके बाजन ला गया उपर तो ठीके बहुत तंगया हुआ था वह पातर उसके लागया से रोप पढ़ गया पढ़ते हो सारा फैल गया फ्यूट गया और सारी साड़ में गंख्य बेखर गया फरस्प है उनने सोची तन अड़ा पकड़ का बांदेंगे तू भाग ले सपीड यह एक नुक्सान और हो गया तो उसने सोचा तो जल्दी निकल उदर से बुढ़िया आगी पानी का मठका लेका कच्चा मठके होती थे न गड़े और उसपीड में पीछा न देख रागे जाए तो बुढ़िया मठकर लगी ओ मठका फूट गया अब वो बुढ़िया कैन लगी रे उसका नाम तुछा था रे क्या नाम है तिरा अबला रमलू बला रे रमलू तन रो लू तन रो लू तन यू कर रे मरा मठका फुड़वा दिया नो बला ताई बीतर देखें यह कितकी तर होएगी तो इनकितकी तर हो एक नहीं सारे कि इस नहीं नया चाकिरा रही है ऐसा नास करेक्षा है यू मैरे सी दानंद वेद्धों का विद्वान पाक रहा था अकि इस जैसा विद्वान नहीं इस ने भी इस पॉइंट पर क्या कहा है कि परमात्मा निराकार ह और परमातमा सादक के पाप नास नहीं करता बता फिर और परमातमा क्ये करेगा जब हमारे दुख क्योंकि हमें कोई कर्ष्ट है प्रारुद में अपने जीवन में वो पाप से होता है और सुख पुन से होता है और उस दुख का नास होगा जब हमारा प्रहरद के पाप का नास हो जागा जैसे पैर में काटा लगया हो किसी के और उसको कोई ये कहे के भी पैर का काटा तो निकला नहीं जूता पैर ले आगे काटा नहीं लगेगा उस काटा लगे पैर में जूता नहीं पहना जा सकता है वो तो काटा निकला और फिर उसको कहे सला देख अब जूता नहीं नकालना, इस सफर में बहुत काटे हैं, तो फिर इस डर से वो जूता कभी ने निकाल लगा, क्ये कई फिर से काटा ना लग जात, तो पुन्य आत्माों किसी के कोई कस्ट है, सरीर में तुम सारी कोई दुख है, कोई दुखी आदमी बग्ति कर सकता है, जिसने देना हो दो लाक रप्या करदा, खड़ा दिखाई देव करदे वाला, और भी कोई सिर मदर्द हो, पेट मदर्द हो, वो कैसे बग्ति करेगा, तो पहले वो काटा निकला है, पाफ करम का, तब सुख हो, और फिर वो राम नाम का सालक बग्मिलता जुलता है, इनके विचार देखिए, ये एक सत्यारत प्रकास है, इसकी रचना महरशी दानद की, अब देखो, मातमा जी ने नू देखा इस पोज मा तब मरजाद में कटक है, अक महरशी पढ़ा होगा, बग्वान पालिया इसने, हरीब देखना इसका ग् ये देखो, ये सत्यारत प्रकास है, और ये इसमें क्या लिखा है, कि वेद आदी, विविद सद सास्तर परवाने संविनता है, किसके दोरा, यानि वेद आदी, सभी विविद प्रकार के सद सास्तरों का आधार से इसकी रचना हुई है, किसने करी रचना, इसकी देखो, कि परिवराजक आचारिये महरशी दानंद सर्श्वती स्वामी वीरचित है और यह कहां से परकासित है वैद्यक यती मंडल दानंद मठ दीना नगर पंजाब से यह छपा कहां से है मुद्रक आचारिये प्रेंटिंग प्रेस दानंद मठ गुहना मार ग्रोथ तक से इसके सात्मे समुलास में ले चलते हैं आपको सात्मे समुलास इसकी कलावाजी देखियो 154 पर सात्मे समुलास किसी ने पूछा कि परसन इस्वर साकार है वा निराकार उप्तर मेरिसी का निराकार ठीक है और यहां फिर इसके विलकुल 155 पर किसी ने परसन किया 155 पर सात्मे समुलास में परसन क्या सतूती आधी करने से इस्वर अपना नियम छोड़ सतूती प्रार्थना करने वाले का पाप छुड़ा देगा यानि सतूती यानि बगती करने वाले बगत के बगवान क्या उनका प्रार्थना करने से पाप छुड़ा देगा उत्तर मेरिसी का नहीं अब सादक कहता परसन करता कहता फिर बगती किसलिए करें सतूती प्रार्थना फिर किसलिए करें क्यों करें क्यों करना उत्तर महरिसी जी का कि उनके करने का फल अन्य ही है और फल है अब परसन करता कहता भी फिर और क्या फल है जो बगवान पाप तो नास नहीं कर सकता फिर औ क्या फ़ल है? उत्तर म현शी जी का के सतूति से इस्वर्म पृति उसके गुण करम सुभाव से अपने गुण करम सुभाव का सुधरना प्रार्थना से निरभी मानता उत्सा उर्साहि다 मिलना उपासना से परवर्म से मेल और उसका साक्षाथकार होना देख रहे हूँ तो यह बांग पिया करता एक सो चम्मन प्रिष्ट पे तक क्या कह रहा है कि बगवान निराकार है और दूसरे पन्यू के है बगती उपासना ते पापतना सोकोनी बगती साधना ते प्रार्थना सतूटी ते इस उपासना से परवर्म से मेल हो जागा और उसका साक्षाथकार हो जाए यानि उसको देख सकते हैं निराकार का खाग देखागा बता एक इस एक सो चम्मन प्रिष्ट पर तो निराकार कर रहा है और आप एक सो प्रिष्ट पर साकार सेध कर रहा है और फिर दूसरी थूरी इ अपने उपासके बगत के पाप नास नहीं कर सकता तो परसंद करता ने का भी फिर और क्या करेगा वगवान किसी और लाब है और क्या लाब है कि वगवान का दर्शन हो जागा अकल देखो इसकी अब ये तो वो जैसे किसी ने साबुन विक्रेता का बड़ा बुर्ड़ा रख्या और कोई उससे पूछता है क्या आप साबुन विक्रेता हैं बहुत बड़ा परसिद तो क्या साबुन कपड़े के मैल छुड़वा देगा हाँ वो उतर दे साबुन विक्रेता कि नहीं कपड़े के मैल तो नहीं छुड़वाएगा तो परसंद करता तो सुभावी कहेगा भी फिर साबुन का परियोग किसलिए करें तो वो उतर देव है कि साबुन के परियोग से कपड़े का मैल तो नास नहीं होएगा लेकिन और वो क्यालाब है कि कपड़ा मजबूत हो जाएगा यह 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 विद्धान है रजब साबुन के गुणों में लिखा है कि वो कपड़े के मेल काटे और काम में ही हो साबुन का और वो क्या पर ऐसा विक्ति कौन होगा वो दोखे बाज है जिसने लकड़ी के गुट के पैक रहाखे होंगे अपने पुड़िया बना रहाखे हुए लकड़ी के ठुकड़ें की गुटकें की और वो बेचता होगा कि साब बनते हैं मेल तक कट है नहीं कपड़ा मजबूत हो आसदी परियोग करने से रोग नास हो जाएगा और वो वैद ये कहे कि आसदी खाने से रोग नास नहीं होगा परसन करता कि फिर भाई रोश दी किसलिए खावेंगे हम कि उसे और लाभ है तो क्या लाभ है बताईए वैद जी के पैलवान बढ़ जागा जिसके टीबी की बिमारी हो पहलवान पड़ेगा को मरेगा रोग नासे को उस दी मिला है तो उसका सबस्तों अपन पहलवान हो जागा तो कहने का भाव यह है यह सारे एक थाली के चट्टे बटे थे ज्ञान किसे नहीं था नहीं बोली जनता इनका पीछे लागी नमेर शी सबस्तों पहुंचे और नो जो खागे करके नो सोचब युक्ति बगवान ते मिल रहे इन कख भी नहीं पता अपने सद्गरंतों से परीचित नहीं इन दूठा ग्यान ध्यान का लाओ यह बाद विदाच तुराई देखिएगा अब इसने इस सत्यार्थ परकास के पर्थम समुलास में और इसके यह 18 परिष्ट पर इसी सत्यार्थ परकास के महरशी दान दने पर्थम समुलास के इस 18 में परिष्ट पर यहां मित्र की परिवासा बताई है क्या बताया कि वह है प्रमेश्वर सबका सचा मित्र है इस से प्रमेश्वर का नाम मित्र है ये इस ने पर्थम सत्यार परकाश के पर्थम समुलास में परमात्मा के नामों की व्याख्या कर राखी है किन किन नामों से परमात्मा का बोध होना चाहिए अब ये कंसेप्ट कलियर हो गया कि महरिशी दानंद जी परमात्मा के नामों में से एक मित्र सब्द भी जहां ये प्रियो करता है जहां परमात्मा की महिमा है तो ये सोच ले वो भगवान के विशेव है अब इसने नुवाद करते समय भी इसका विधान भी अपना सत्यर परकास में ये है कि परमात्मा पाप नास नहीं करता पाप ठुडवाता नहीं शादक के तो यहां वेद में यजुर वेद के अठमेद है के तेरमें स्लोक में छे बार लिख रख्या है कि गोर पाप का भी नास परमात्मा कर देता है तो इसने सोची तो नहीं सत्यर परकास में तो ऐसे लिख रख्या है अब तेरी बात जूठी ना हो जा इसने यहां मित्तर लख दिया वगवान ना लख्या क्योंकि आम बोली भाली दंता नहीं तना ग्यान कहा वो तेन्य सोच यह कोई मित्तर के भी सेह में लिख रख्या होगा जैसे सन 2004 से यह दास समाचार पत्रों में इस महरिशी दानद کی जानकारी इसके अग्यान का समाचार पत्रों में लिख लिख करलेख लिख्या करता था और ये बताया करता था कि ये महरिशी दानद सत्यार प्रकास तो उसका अनुबाव है वेद बगवान का ग्यान है विद्धान है तो जो वेदों से नहीं मिलता तो वो ग्यान गलत है और इस बात को ये महरिशी दानद भी मानता है तो देखिएगा मह कहते हैं कि पर्मात्मा पाप नास नहीं कर सकता वेद कहते हैं गोर पाप भी नास कर दे तो सत्यारत परकास ये जूठारत परकास है समाचार पत्रों में लिखना शुरू किया इसी का प्रिणाम था ये करोथा कांड तो इन्होंने क्या उत्र दिया समाचार पत्रों में कि रामपाल जूठा है इसको संस्कृत आती नहीं ये महरशी दानंद के क्या जाने गुड रहसों को उस आठमेदा के तेरमेश लोक में मित्र की बारे में कहा है भगवान के बारे मनही कहा है फिर दास नहीं सत्यार परकास का ठेला उल्टा कर दिया उनका आगे देख यू गंद सा इसमाई अब हम फिर आजाते हैं ये जुरुएद के इस महरिशी दानद के अनुवाद है ये जुरुएद अब हम फिर इसमें दिखाते हैं आपको आप यहां पढ़ रहे हैं ये जुरुएद के आठमेदाय का ये तेरमास लोक यहां तो संस्कृत है अनली और इसका दोस्सो ये दोस्सो एक्तालिस 242 पर अनुवाद किया है इसमें यहां ये अनुवाद करता स्वन महरिशी दानंद है हे सब के उपकार करने वाले मित्तर नहीं दिया यहां लिखना था सब के उपकार करने वाले परमेश्वर और सत्यार प्रकास में इसने सपस्ट भी कर दिया कि सब सब का सच्चा मित्र साथी होने के कारण प्रमात्मा का नाम मित्र जानना तो यहां मित्र मीन प्रमात्मा पढ़ेंगे है सब के उपकार करने वाले प्रमेश्वर आप दान देने वाले के एन सह्वाने अपराद के विनास करने वाले हो नास करने वाले हो अभदनम हम संस्कृत भी पढ़एंगे क्योंकि देवनागरी लीपि है अर मुनुस्खरत से साधार मुनुस्यों के किये हुए एनसे माने अपराद अपराद कोंते हैं यह पाप करो कर विनास करने वाले हो पिता के किये हुए एनसे माने पाप ही समझो विरोधातर नी पाप के अवजनम माने अच्छी परकार हरने नास करने वाले हूँ अवजनम माने नास करने वाले हूँ अपने किये हुए आतम करते से अपने किये हुए एनसे माने पाप के अब जनम माने नास करने वाले हो दूर करने वाले हो अधरम के अधरम यानि घोर पाप के है नास करने वाले हो जानता हुआ मैं जो कुछ भी अधरम आचरन किया करता हुआ करूँ अनजान मैं जो कुछ भी किया करता हुआ करूँ सर्वसे हमाने सब एनस सहे हमाने पाप के इसने दढ़ní गाड़ाण तो मतलब था पाप के अपरहदिके एवजनभ माने नास करने वाले हो दूर करने वाले हो और यह नों कहा हमें वेद भी पढ़े हैं टट्यू वेद पढ़ेतने जबेद तो कहते हैं परमातमा घोर पाप का भी नास कर देते हैं ये इनों के प्रारजम जो लख दिया हूँ फैनल है ये इनकी मन गणत कताएं हैं ये डंटा के जो अना सत्रू बन करके परच्वी पर उत्रे हैं और विसेश कर दो ये कहता है कि भगवान है ये नहीं फिर अजातम भी कहे अपने आपको जातमिक भी कहता है अथ तेरा गजब हो यो है भगवान अपना अत्मा थोड़ी सी कलाबाजी इसकी और दिखाते हैं ये जो पार्खी संत है ये परमातमा की उस वानी को बीज़क को सत मानते हैं अउनली बीज़क को परमातमा जिसने अलदी की गाठ ले ली और उस से पंसारी का बूर्ड लगा लिया ये कोई एक अलदी की गाठ से पंसारी नहीं बनता कबीर परमेश्वर की सर्वे वानी ही मानने हैं कबीर पवित्र कबीर सागर और कबीर साखियां कबीर सबदावली कबीर दोहावली कबीर साहिब की ये कबीर बीज़क ये सभी परमातमा का दिया हुआ ग्यान है इसमें थोड़ी सी जलग दिखाते हैं आपको, इस कबीर साहिब के बीजक गरंथ में सबसे पहली वानी है, यह देखेगा, यह है सत्गुरु वे नमा है, और सत्गुरु कबीर वी रचित, कबीर बीजक तो कबीर साहिब दोरा रचित है, अनुवाद करता गलत है, यह पारक स ईता थिया, सत्यमे उज्जय ज्याएते यह लिखना सहा है, जूठे में उज्जय तैंटे, सत्यमG जीतताएगा देखिए, व्याख्याकार रहे अभी लाषडास है, यह पां तहμभाग है, यह कहां से च्पा है, वही परकार से कए, कबीर पारक सद्शन स्थान, संथकभीर मारग परितम नगर इलाबाद ये मुद्रक है वही इंडियन प्रेस प्राइवेट लिम्टिड पन्ना लाल रोड इलाबाद ये देखिएगा इसमें क्या लिखा है बीजक पर्थम रमेनी है बीजकी ये पर्थम रमेनी है ये देखा इसमें क्या लिखा है प्रमात्माने के अंतर जोत सबद एक नारी हरी बर्मात आके तिर पुरारी ते तिरिये भगलिंग अनन्ता तेउन जाने आद और अन्ता बाखिर एक विदाता की ना और चोदे अठा हर पाठ सो ली ना अब इसने के अंअर्थ किया है इसका इस रुमेंडी का यहां तो इसने तो को तो दस दस परष बरष दिया अपने ज्ञान गों डिखने के लिए ये क्या कैता सबी देवधारियों के बीतर एक ज्ञान जोती है जिसे जीव चेतन्या आत्मा कहते हैं इसने तो जीव को प्रमात्मा सिद्ध करने की कूचिस्टा की है मानों की कलपना और सब्द योदना रूपी नारी या माया से विर्मा विशनु तथा माधेव की उत्पत्ती सथापना हुई शिरिष्टी को समझने के लिए विर्मा विष्णु तथा माध्यों की कलपना की गई इन तिन्नों के बहुत से पूत्री और पूत्र किये योड़ों कहा है कि शिरिष्टी को समझने के लिए विर्मा विष्णु महेच ये कालपनिक नाम है अपने अत्माओं इसमें क्या बता है इसके साथ साथ आपको दिखाते हैं दूसरे कबीर पंथी यो भी कबीर पंथी को आता है रेक और कबीर पंथी पहन ने अनुवाद किया है उसमें कितना अंत्र है ये है विवेक प्रकासिनी सत्गुर कबीर साहिब करित वीजक वीजक इ तीकाकार साद वी ग्यानानंद जी, ये कोई ग्यानकोर होगी, ग्यानानंद जी नाम इसका, और ये कहां से सपया है, ये देखिएगा, सद्गुर कबीर साहिब करिट बीजक, बीजक तीका, ठीकाकार ये वही, परकासिक है, स्री कबीर ग्यान परकासन के इंदर, संत कबीर ग्यान मारग, सिहोडी है, सिर्शिया, गिरीडी है जारखंड से, तिर्टिय संसकरन, और ये यहां से, यहां से छपी है, अब इसमें क्या किया है, इस बेहन ने इस तीका को बहुत अच्छी तरह किया है, देखिए, ये बीजक तीका, ये पर्थम रमेणी, इसमें क्या है, अंतर जोत सब्द एक नारी हरी वर्मा ताके तर पुरारी, ते तिर्ये बगलिंग अनन्ता, ते उन जाने आदो रन्ता, अंतर जोती सब के भीतर बसने वाली आतम जोती, नी अक्सर ब्रम, ये यहां यहोंने अनुवल करे हैं, सब्द एर्थ, सब के भीतर आतम जोती के रूप में बसने वाले पार ब्रम परमेश्वर से आदी नाद और एक परकर्ती परगठ हुई, अनादी और परकर्ती के सैयोग से स्रिष्टी के आधार भूत ब्रमा, विश्णू ब्रमा और संकर, सत्गुन, रजगुन, तमगुन उत्पन हुए, तत्पस्टाज परकर्ती आदी सहित इंतिर देवों तिनों गुनों से, अनन्त श्री श्ट्री पुरुष्वे परंतुवे, लोग भी अंतर ज्वती परमात्मा को आदी के आदी अन्त को नहीं जान सके, अब वाखरी बाणी, ये इस वाखरी एक विधाता कि ना, चौद एठा हर पाट सोली ना, हरी हर बरमा में तो नाओ, तिन पुन, तिन पुन तीन बसावल गाओं, अब ये, अपना अत्माओ, अपना अत्माओ, इस, अभी लास दास ने तो मिठा कर दिया कि बरमा भी सुनो महिस, ये कालपनी कहें, कभीर साहिब की बाणी सफ़श करती है, कि परमात्माओ ने अंतर जोती, यानि ये परकरती जो है, नारी, परमात्माओ, इस जोत सुरूपी काल के सरीर में परवेस कर गी थी, वो परमात्माओ ने इसको बाहर निकाला, उसके बाद फिर इन दोनों के संयोग से, जो सुरूपी काल के और परकरती के संयोग से, ये तीनों गर माविशनों में इसकी उत्पती हुई, तो पुनात्माओ, ये और देखिएगा कि दिखाते हैं आपको, इसने कैसी अटकलबाजी किये देखना, ये तब इलाश दास की है, ठीका, जो आपको दिख पाने जा रहा हूं, ये 53 परिष्ट पर, ये पर्थम पर करना है, यहां देखना, इसमें एक सब्द है नीचे, ये रमेनी पर्थम है, पर्थम आरम कौन को भाव, दूसर परगट कीन सोठव, परगटे विर्मा विशनों सीव सकती, पर्थम भगती कीन जीव उकती, पवन पानी और ये सारा कुछ लिखा, फिर क्या बता है, कि जीव सीव सब पर गटे, वैठा कुरसब दासे, और कबीर और जाने नहीं, एक राम नाम की आसे, यहां बता, ये कबीर साहिब का वाणी बीजग में, इस अभी लास दास जी ने स्वम पर्मानित ले रखी है, कि ये वाणी साची है, जो कबीर साहिब ने की वाणी लिखी है, ये कबीर साहिब की वाणी है, और इसने इसका नुआद कैसे किया, अडंगा, देखो, ये चम्मन परष्ट पर बीजग, इसने यहां नुआद किया, कि जीव से ही सीव, यानी स्वर, देव आदी की कलपना पर गट हुई, ये कलपनिक मानता है, पीछे से कलपित पदार्थ ही स्वामी बन बैठे, और कलपना करता जीव उनके दास बन गया, कबीर साहिब कहते हैं कि मैं और कुछ नहीं जानता, मुझे केवल उस आतन सुरूप की ही आसा वरोसा है, जिसका राम नाम है, ये जीव को रा जीव को राम नाम है, और अर्थात मेरा निरंतर विस राम आतन सुरूप में, ये गुमा फिरा के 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 ना चावे हैं कि जीव ही बरम है, और जबकि इस वानी का परत्यक्स अर्थ देखिएगा, ये वानी जो तरेपन परिष्ट पर है, यहां तो ये वानी है, आग्गे उस का अपना अडगा अनुवाद है, जीव सीव सब परगटे, वे ठाकुर सब दास, सीव माने परमात्मा, ये केवल सीव ये संकर के लिए नहीं है, वे दो में सीव माने सर्वा सक्तिमान, जो सब का कल्यान करने वाला, जीव और सीव सब परगटे, वे ठाकुर सब दास, यान तुम और मत जानो एक राम नाम की आसे कितना सपष्ट है अरिस नडंगा के एक रहा देखे इस दुनिया के नास करने वाले ने अग्यान का बगती का नास करने वाले ने जीव से सीव यो इस वर देवादी की कलपना पर गट हुई कलपना और पीछे से कलपित पदार्थ भी स उनके दास बन गए कबीर साहिब कहते हैं कि मैं कुछ और कुछ ने जानता केवल मुझे केवल उस आत्म सरूप की ही आश बरोसा है बता आत्म सरूप की खाग बरोसा है इगद है कागद है न के बरोसा बता अब देखो इसका दूसरी इस बैन जी ने कैसे ठीका किया है ये भी कबीर पर थी है देखना ये ये आपको दिखा दिया था भी बार बार इनके प्रकास दिखानी पाऊंगा ये बाकी अब इसकी तीसरी रमैनी में ये है ये इस लड़की इस बैन के दौरा नुआद है ये तीसरी रमैनी नीचे है उपर तीसरी का लास्ट में है जीव सीव सब पर गटे वैठा कुर सब दास और कबीर और जाने नहीं एक राम नाम की आस अब इस बैन ने कितना अच्छा नुआद किया है इस तरह जीव और इस्वर पर गट हुए इस्वर स्वामी हुए और सभी जीव दास हुए शत्गुर कबीर साहिब कहते हैं कि मैं अन्य किसी को अरादय नहीं मानता पर तूते सर्वाधार सर्वाधिस्ठान सब को पर गट करने वाले राम के भजन की ही आसा करता हूं ये बिलकुल सही इसने इसका केन वाद कर रखें को फेर पड़ो ये फिर अभी लास दास वाली पड़ो आप ये इसका प्रकासक है ये और इसके देखना या तीसरी रमेनी या प्रश्ट नंबर त्रेपन पर अमने पहले भी पड़ी पड़ी है एक बार फिर देख लो या तीसरी रमेनी के लास्ट में है जीव सीव सब पर गटे वै ठाकुर सब दास इसमें बिलकुल सपस्ट है के जीव यानि परमात्मा ना जीव तै जीव और सीव परमात्मा जीव सीव सब पर गटे वै ठाकुर सब दास वो एक सब का मालिक है बाकि जीव उसके आधीन है, उसके दास, फिर देखो, और कबीर साहिब कहते हैं, कबीर और जाने नहीं एक राम नाम की आस, और इसने के डंगा किरा ऐसे, नास्तिक ने, फिर देखो, यहां लिखा है, चम्मन पर, जीव से सीव इस्वर, जीव से इस्वर देवादी की कलपना पर बैठ हुई है, यह उल्टा ठोग रहा है, खुटे, नहीं के जीव ते बगवान पर गट हुए, देख इस कानवाद, जीव से सीव, देव आजी की कलपना पर गट हुई, यहांनि जीव ते इस्वर हुए, पहुत्पन, और पीछे से कलपना, कालपनिक पदार स्वामी बन बैठे, कालपनिकरता के जीव दासबन बैठे, कबिर साहिब कहते हैं कि मैं और कुछ नहीं जानता मुझ्छे केवल उस आत्म सरूप का ही आसा भरोसा है, और जिसका नाम राम है, और मेरा निरंतर विसराम सरूप राम मैं है, यानि अपने जीव राम मैं है, जीव राम की बक्ति करता हूं इस ये ये कहना चाहिए बता इस खुटा ठोक का की तरह है ठेकाना अपने अत्माओं ये क्या क्या इनका विद्धान है ये थोड़ा सुनाता हूँ आपको ये पार्खी नहीं मानते कि कोई लोक है सत लोक है अमर लोक है अगम लोक है पार्खी नहीं मानते ये कबीर साहिब को एक जीव मानते हैं मानों मानते हैं जब कबीर साहिब भी जीव और अब इलास दास भी जीव फिर कबीर साहिब को सत गुरू और परमातमा वो क्यों मान लिया इनो जीव अब अब लाश दास जी करके दिखाओ रचना कवीर साइब वाली फिर उस कवीर साइब का सारा क्यों लिया अगर वो जीव ही थे तो अपने अत्मा जैसे आत्मा और परमात्मा राजा और परजा दोनों एक जैसे ही सकल होती है राजा भी मनुस ही होता है लेकिन उसकी सामर्थ्य मंतर होता है तो जैसे आदनिय गरीबदास साहिब जी को परमात्मा मिले आदनिय नानक साहिब जी को मिले आदनिय दरमदास साहिब जी को परमात्मा कबीर जी मिले आदनिय दादू साहिब जी को मिले हादनिय, मलुकदासाइब जी को मिले, आदनिय, गिशादासाइब जी को मिले, उन सभी ने उस पर्मातमा की महिमा का गुंगान चीया, आöstहूं देखा सत्लोक और सच्खंड बताया, गरीबदासाइब जी को पर्मातमा प्रमात्मा सच्खंड लेकर गए वहां की सारी सतीती दिखाकर वापस थोड़ा तब का था अनंत कोट वर्मांड का एकरती नहीं भारे सत्गुरुपुर्स कबीर हैं ये कुल के सिर्द नहारे आदनिये रामानंद जी को प्रमात्मा सच्खंड लेकर गए थे और फिर उसी तरह वापस थोड़ा तब उसने का था दो हुठोर है एक तू बैहा एक से दो गरीब दास हम कारने तुम उत्रे हो मगदो बोलत रामानंद जी सुनो कबीर करता रे गरीब दास सब रूप के तुम ही सर्दन हारे और कबीर प्रमेस्वर ने खुद कहा है कि ए स्वामी सिरिष्टा मैं यानि सब का रचनहार मैं हूँ और सिरिष्टी हमरे तीर ग्रीब दास अधर बसू अवगत सत्थ कबीर और फिर प्रमात्मा ने कहा कि सुन रामान अद राम हम यानि राम माने परमात्मा हम है और जिन भी महापुर्सों ने परमात्मा को देखा उनके दर्सन की उन्होंने सफ़ष्ट किया है कि हम सुल्तानी नानक तारे दादू को उपदेश दिया जात जुलाहा वेद न पाया वो का सीमा है कबीर हुआ आदनी नानक साहिब जी ने कहा है कि फाई सुर्थ मुलकी वेस एठगवाड़ा ठकी देश खरासी आना बहुता वार ये धानक रूप रहा करतार करतार मने सबका रचने वाला सबका स्वामी कबीर बीजक को ये सत मानते हैं कबीर बीजक में ही अडंगा कर रहे हैं परमातमा कहते हैं कराम नाम की वक्ती होती है और ये कहते हैं नाम नाम को जाब करनका नहीं होता क्यों ध्यान लगाओ ये पार्ख ही कहते हैं और परमातम केथें कभीर साथ राम नाम रट ते रहो राम नाम रट ते रहो जब तक गट मे शुआивать कान Griffister और यह की टाजी बताती एंब diff tar огр वो अम इती एकाकसरम ब्रह्म विवारन मामन उसमरन ये परियाती तजन दे हम सहयाती पर्मामगतिम अब गीता गयान जाता है कि मेरा एको मंतर है मुझभर्म का नथिंग इल्स अर इसका अंतीम सांस्ते कुचारन करता हुआ अंतीम सांस्ते कुछरी छोड़ने तक सिमन करता ह वाज दाता है सहयाती पर्मामगतिम वो ओम से मिलने वाली पर्मगति को प्राफ्त होता है और ये गीता जी को सत्वी मानता है अभी लाश दास जी और कहता है नामजाब करन का है इनी इसमें तो तेरे की तो अपने अत्मा ऐसे अग्यानी के साथ भी अर लाखों लोग जीवन नासकों को ये तो प्रमात्मा के मारग में कीडे हैं डिमक समझ लो ये बगति का नास कर रहे हैं जीवों के मनुशों के जीवन का नास कर रहे हैं तो इस ग्यान से परिचित होकर प्रानी उनात्माओं अपने आप छोड़का होंगे नकलियों को और सत्लों का सरुमर वाला मां कहें कल्लान करवाँगे बोलो सत्कुर्दे अब ला मान चाहे बुरा मान एक उच्छी चली चालतन सत्पुर से वुला दिया आप जणा लिया बेद पुरान ये कुरान बना के उच्छा कठ दिया ग्यानतने सुखसंबेद का भेद छुपाके या गलती करी महानतने रिसी मुनी नराकार बतावे शाकार कहें पुरानतने अपनी मैमा अपए गाई ये जीव कहें भगवानतने तपत सिला पैबुने के खावे ये जीव किये गणे कालतने सत्पुर से बुला दिया आप जना लिया कुछ ना सुची कालतने रिसी मुनी सब करें तपस्या हे भगवन हमें मुक्स दिये तप करुआ के राज दे दिया फिर लख चौरा सीम ठोक दिये रिसी मुनी सब करें तपस्या हे भगवन हमें मुक्स दिये तप करुआ के राज दे दिया फिर लख चौरा सीम ठोक दिये पांच ततव की कैदे बना के इसके अंदर रोके दिये मो ममता की बेड़ी हिला के जड़ करम गड़े में तोक दिये पांच ततव की कैदे बना के इसके अंदर रोके दिये मो ममता की बेड़ी हिला के जड़ करम गड़े में तोक दिये काम करद एंकार लोब का खुब बनाया जालतने सत्पुर से बुला दिया आप जना लिया कुछ ना सोची ही कालतने बला मान चाहे बुरा मान एके उच्छी चली चालतने सत्पुर से बुला दिया आप जना लिया कुछ ना सोची ही कालतने एक माई का पती मर्यावा दुख में मत्था फोड़े थी मरे बिट्टे की तो खेर राखिये न्यू हाथ तिरे तें जोड़े थी एक माई का पती मर्यावा दुख में मत्था फोड़े थी मरे बिट्टे की तो खेर राखिये न्यू हाथ तेरे तें जोड़े थी उस दुखिया का एक बिट्टा वा बिट्टे पदन तोड़े थी अपने पूत की खेर के लिए वो तेरे देई धाम को दोड़े थी उस दुखिया का एक बिट्टा विट्टे पदन तोड़े थी अपने पुत्तर की सुर्कसा के लिए तेरे देई धाम पदोड़े थी उसके अगे ओ भी खा लिया कती करी ही ना टालतने सत्पुर से बुला दिया आप जणा लिया कुछ ना सुची ही कारतने बला मान चाहे बुरा मान एक उच्छी चली चालतने सत्पुर से बुला दिया आप जणा लिया कुछ ना सुची ही कारतने एक तरफ तो कंस बनाया और बनाया किर्षन भगवान तुही अपना स्वारत शद करने को ये बना दी चारों खान तुही एक तरफ तो कंस बनाया और बनाया किर्षन भगवान तुही अपना स्वारत श्यद करने को ये बना दी चारो खान तुह सतगुरु जी की मेरे हुई तब अपन तेरी जान हुई उच्छी उपासना सारी ये छुटगी अब बुरे कर्मों से आन हुई सत्गुरु जी की मेरे हुई तब अमन तेरी जाने हुई अच्छी उपासना सारी ये मिटगी ये बुरे कर्मों से आने हुई राम देवा नंद दन मेरे सत्गुरु उधार दिया राम पालतन सत्पुर से बुला दिया आप जणा लिया कुछ ना सुची ही काडतने बला मान चाए बुरा मान एक कुछी चली चालतने सत्पुर से बुला दिया आप जणा लिया कुछ ना सुची ही काडतने आए अभमुन श्रद्धालों के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज जी से दिक्षप्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ती मार्क पर चल रहे हैं पर में जी नमसकार सच साइब जी क्या नाम है आपका मेरा नाम परमीत कोर चंडो कहें परमीत जी कहां से हैं आप मैं मुंबई से आई हूं महाराश्टा से क्या करते हैं आप मैं टीचर हूँ CBSE स्कूल में संतरामपाल जी महाराज से कब जुड़े आप मैं 2013 में संतरामपाल जी महाराज से जुड़ी हूँ संतरामपाल जी महाराज से आप 2013 में जुड़े हैं इससे पहले भी आप कोई साधना करते होंगे आप पहले क्या साधना करते थे? जी मैंने बहुत सारी भक्ती साधना की है जैसे कि मैं महाराश्टर में रहती हूँ तो मैंने जितने भी देवी देवता है महाराश्टर में उन सब की भक्ती की है और from childhood, like मैंने 3 years की age से at the till 20 years तक मैंने भक्ती साधना की है और मैंने सारे देवी देवता की भक्ती की है गुर्द्वारे में हम जाते थे गुर्द्वारे की भक्ती की है आपने संद रामपाल जी महाराश से नामदिक साली आपने पहले किसी साधु संद से नामदिक साले रखी थी? जी सर आपने बहुत इंटरेसिंग सवाल किया है मैंने बहुत मैंने आल ओवर महाराशो के बहुत सरय साढ़ोजन जनतों से भक्ति की है जैसे कि आसारा महाराज है सुदाऊशो निर्मला देवी है और कलगी फाउंडेशन करके चन्नेई में बहुत बड़ा फाउंडेशन है वहां पर किया है और मैंने सुदाउंचरी महाराज से भी दो सल सत्पाल जी महाराज के पास से भक्ति ली है और मैंने गोरक्षनात के लिए रिलेटेड एक महाराश्ट्रों में स मैंने टोटल 9-10 संतों से भक्ति ली है इतने सारे सादू संतों से आपने नामदिक्सा ली है उसके बाद आपने संत रामपाल जी महाराज से नामदिक्सा ली इतने सारे सादू संतों से आपने नामदिक्सा ले रखी थी भक्ति आप पहले करी रहे थे तो फिर संत रामपा एक उनका काम बंद हो जाए और ये मेरी बाते सुने इसलिए उन्होंने बाहर की कुछ क्रिया कर रखी थी बाहर की कुछ करनी जैसे बताते वो कर रखी थी तो जैसे ही वो किया तो उससे मेरी मम्मी इतना परेशान हो जाती थी कि उसको वो तकलिफ होने के बाद में न वो खा कि आप गुरु के पास जाओ, गुरु बनाओ, गुरु बनाओ, तो मेरे बिताजी ने सबसे पहले अधार Columb Lou, Ele saysM और मेरे पिताजी का काम डे बाई दे जीरो हो गया था, मैं एट स्टेंडर्ड में थी, मेरे पढ़ाई का खर्चा एवरेज हाई लेवल पे चल रहा था, मेरे एक ब्रदर था, उसका भी पढ़ाई का खर्चा बहुत हाय था, तो हम यह सब एक्सफेंसेस एफोर्ट नी कर पा की मेरे पिताजी का बिजनस्ट डाउन टूडाउन चल रहा था, तो मेरे पिताजी ने बोला कि नहीं फिर वो दूसरे संध की खोज में चले गए तो हमको फिर मिले सत्सक्ताजी महराज, सत्पाल जी महाराज की पास हमने लिटरली दो साल वहां पर भी नाम लिया है तो फिर वहां से भी हमको कोई लाब नहीं मिला तो मेरे पिता जी को मैंने पूछे कि क्यों हम यह आसे जा तो बोले बेटा सच्छा संत वही होगा कि जो हमें इस दुख से दूर करता तब मुझे उनकी बातों पर बहुत गुस्सा आया था कि पिता जी आप कितना सेलफिश बात कर रहे हो कि कैसे आप बात कर सकते हो कि ऐसा होता है करके नहीं हमें भक्ति करते रहना फिर भी मेरे पिता जी नहीं रुखते थे फिर वहां से हमने एक साल भक्ति की तो एक साल के बाद में प तो उन्हों ने हमको वता है कि आप बहुत सारे हवन करो हमने एक हवन का कम से कम 20,000 रुपय स्टार्टिंग में वहां पर दिया है और 20,000 रुपय स्टार्टिंग में देने कर उन्हों इसके बाद आपकी पीड़ा खर्तम हो जाएगी यह भी नहीं हुई फिर हमने उनसे रिक् तो 2000 का पढ़ता था हमें तो 2000 का नारियल भी हम बहुत मुश्किल से करजा लेकर एफ़र्ट नहीं कर पाते थे बट मुश्किल में हमने बहुत सब कुछ किया वहां से वह लेकर आने के बाद भी मेरी मदर की हालत बहुत खराब होती थी फिर में जब 10 स्टेंडर्ड में चलू कर दे क्योंकि तब हमारे पास पैसे ही नहीं बचे कि हम किसी संत के पास जाए और हर संत के पास जाना होता था था नो तो किराया कि आलावा हमें बहुत सारा पैसा जोड़ना पड़ता था तो जो हम करजा लेकर अल्रेडी करजा भी बहुत चड़ चुका था हमारे उ कि आप लोगों ने गुरू बनाया भक्ति की लेकिन लाब नहीं मिला। मैंने अड़ू संतों की पाँ जाती रही हूँ और मेरे पिता जी मुझे भी साथ लेकि जाते थे क्योंकि मुझे वहालत कराव तो उस टाम पे मैंने बहुत खुष फेस किया है जो आपकिनाट एक्सप्लेंश किया है जब कोई मजबूर होता है उसको तकलीफ होती है और वह उसको उस situation से बाहर आने का कोई जरिया नहीं होता है तो ये सादू संथ कैसे उनका benefit लेते इन्होंने हमें जो जो भक्ती बता है हमने वो किया अगर हमारे पास पैसा नहीं था हमने करजा लाकर ये सब भक्ती का पूरा किया है उनका जो भी desire था पैसे जितने भी मांगे उन्ह रुपे वहाँ पर भी जाके हमने काफी रिलाज कर वा है तो इनके पास है ना ये भक्ती ही नहीं है कि जो आमें ये दुखों से बाहर निकाल सकती है न तो इनके पास वो शास्त्रों का ज्यान है जो हमें आज हमारे पिछले जन्मों के कर्मों से हमको बाहर निकाल सकती है और ना इनके पास वो सत साधना है, जो आज मानों को इस दुख से बाहर निकाल सकती है। तो इतने संत थे, इनके आप पास अगर सत भक्ती होती हैं, तो मुझे हमें 7-8 गुरुओं के पास जानी कि क्या जरूती है। बेहन जी आप विवीन संतों के पास गए, आखिर आपकी समस्या क्या थी कि आपको इतने सारे संतों के महनतों के इतने सारे बाबाओं के आपको चकर लगाने पड़े। आखिर आप लोगों को समस्या क्या थी। मैंने वहाँ पर practically वो नाम का जब दो साल किया है आसारा महराज जी ने जो नाम मंत्र हमको दिये थे जो सरस्वती मंत्र हमको दिया था बच्पन में वो नाम मैंने 5 साल तक किया है और गोरक्षनात के पास 7 मंत्रों का जाब दिया था जो मैं 108 की माल मैं करती थी मैं आज आपके समने एक live example हूँ कि मैंने इतने गुरुओं के पास जाकर इतनी भक्ति की है उन्होंने जो साधना दी है वो मैंने practically की है मैं किसी भी संत के पास fake बात नहीं करूँ मैं खुद का self experience आज बता रहे हूँ आपको कि मैं उनके पास जाकर मैंने इतने years 20 years of my life मैं उनके पास गई हूँ दो-दो साल मैंने उनके साथ रहकर वो भक्ति की है जो उन्होंने दी है और ये मैं खुद experience करके आई हूँ कि वहाँ पर क्या मैंने खुद उनका प्रचार भी किया है कि यह संथ है आप इनके पास जाओ तो मैंने जो प्रचार किया वहाँ पर उस भक्ति से मुझे लाब नहीं हुआ तो फिर आपको कैसे आराम मिला आपकी जो सारी बादाई थी वो जो परिशानिया थी कैसे खतम होई फिर वो सारी परिशानिया तो जब हम संथ रामपाल जी महराज के पास पहुचे तो मेरी ममी ने पापा जी से का कि पापा ने मेरे पूछा कि आप संथ रामपाल जी महराज से आज हमने नाम ले लिया है तो क्या आज आपको तकलिफ फिर से हो रहे है तो ममी ने बोला यहां तो नहीं हो रही है, हम घर जाके चेक करेंगे हो रही है कि नहीं, अगर घर जाते मुझे तकलिफ नहीं होगी तो यह संत रामपाल जी महाराज खुद परमात्मा का आउतार है, तो यही हमारे सचे आपकी बेटी जो हन्बहो हमारे दर्सकों के सामने जो साजा कर रही है, क्या वास्तम में कि आपने हिंदुस्तान के सबी संतों के पास जाकर अपनी बिमारी का इलाज करवाना चाहां जी हां, मुझे भूत बादा की तकलिफ थी, रात के टाइम, रात के डेट दो बजे, रोज मुझे नीन नी आती थी, जब मैं सोती थी, कोई तो भी चीज आके मुझे परेशान करती थी, मुझे किदर हाथ में किदर कुछ ऐसे टोचती थी, तो मैं उटके बैट जाती थी, ड माधान करने के लिए आपने किन-किन धर्मगुरों से आपने नाम दिख्षा ली जो समस्या थी उसको हल करने का उपाई पूछा मैंने पहला सुआमी हरिदास जो है वडगा उचेरी में पूर्णा में रहते हैं उनके पास गई थी फिर किसी ने बताया कलकी फाउंडेशन वालों ने बोला कि आप दुर्गाई अग करो तो दुर्गाई अग को बहुत पैसे के खर्चे थे तो हमको इतना एफोर्ड नी होता था फिर भी एक बार हमने किया एक बार करने से कुछ इतना लाब हुआ नि खोड़े दिन आराम हुआ जरूर्ड लेकिन उसके बाद फिर वो परिशानी चालो होगी मतलब मेन मुझे के रात को नीन नहीं आते थी वो जो परिशानिया थी कैसे खतम होई फिर वो सारी परिशानिया मैं जब टीवी के चैनल के मादम थे जो आई हूँ ये संत रामपाल जी महराज के जो प्रवचन खतम होते थे उसके लास में जो बता थे किन भक्तों को कैसे लाब हुआ वो सुनती थी तो उससे मुझे लगा भी मेरा भी जो प्रॉब्लम है इधर से अल होएगा तो मैंने हमारे भगत जी को कहा कि हम इधर आश्रम में फून करते हैं तो हमने हर्याना में फून किया तो वो उदर बोले आपने एड्रेस दे दिया पुना का भी आप इधर आ जाओ ये तो आपको इधर आके नामदान लेना पएगा तो ही होड़ेगा ये फून के ओपर प मुझे कुछ तकलीफ नहीं फिर भी मेरे दिल में ऐसा आया भी मैं आइसा नहीं हो अभी तो मैं संत रामपल जी महराच के सामने हूँ ये उपसित है इधर गुरु जी और घर में जाकर मुझे तकलीफ नहीं हो जाए तो हम उदर पाच साथ दिन रुक गए के रात को भी पैसा लिया तो जब आप संत रामपल जी महराच के संड में गए तो आपने कितने अनुस्ठान किये कितने पैसे आपने दिये जब आपको ये राहत मिली मैंने एक पाच पैसा भी दिया नहीं उदर मुझे सब फ्री में हुआ खाली उदर गुरु जी ने जो मंतर दिये है वो मंतर करने मातर से ही मेरी तकलीफ हल हो गई उन्होंने जब लाइन में लगके आशिरवाद दिया हलाकि मैंने उनको बताया भी नहीं था भी मुझे ये तकलीफ है लेकिन वो तो अंतर यामी वो तो परमात्मा है वो तो स्वयम जानते है भी मेरे बच्चे को क्या वो स्वयम ही जान गए उन्होंने मुझे आशिरवाद दे दिया और मैं ठीक हो गई आपने हिंदुस्तान के उन सभी नामी गिरामी संतों से नाम दिक सली जो आज के दिन टेवी चैनलों पर परसिद हैं लाखों लोगों का परती निदित्व करते हैं लेकिन आपकी माता ज जी महाराज से नाम दिक सलीने के बाद आपको और क्या राहत मिली जो आप लेना चाहते थे सर मुझे सिर्फ संत्रामपाल जी महराज के पास से नाम मात्र लेने से जिस दिन मैंने नाम ले लिया उसके बाद मेरे हस्बेंड बहुत ड्रिंक करते थे और मैंने 20 साल भक्ति करने कियो की थी कि शायद मैं लाइफ जब मेरा मैरेज होगा उसके बाद मुझे कुछ परिशान की भाव से चड़ाया है और सब मैंने उपास हर दिन के उपास मैंने कर लिये है और इसना करने के बाद मैरेज के बाद मेरे उपर बहुत दुखों का पहाड तूट गया तो उस दिन में नास्ती मैंने पिटाजी को बहुत में तुमने तो मुझे बोला तकि सब भक्ति करो ताकि शादी के बाद तुमको सब benefit होंगे, मेरे life का मैंने गोला एक भी benefit नहीं है, मैं day and night में worst worst situation में जा रहे हूँ, मेरे husband का, मेरे husband बहुत ड्रिंग करते थे, वो ड्रिंग की वज़े से, उनका बहुत बार accident हो गया है, उनका business totally loss में गया, और मेरे दो छोटे बच्चे थे, मैं homeless हो गई, वो business इतना loss में गया, और four wheeler बिक गई, मैं rent के घर पे रहने के लिए आई, मैंने गया इतना भक्ती करने के बाद, इतने दुखों में कोई नहीं जी सकता है, मैंने सब मंदिरों में जाना stop कर दिया था, और मैं कुछ भी नहीं करती थी, फिर बाद में मेरे प मैंने संत्रामपल जी महराज को नहीं बताया था कि मेरे हस्बेन इतना ड्रिंग करते, उन्होंने छे महिने के अंदर उनको प्रेहना होई, वो खुद आय उन्होंने नाम लिया, आज उनकी छे महिने के अंदर मेरे हस्बेन की ड्रिंग चूट गई, उसके बाद एक साल के अंदर मेरा बॉंबे में फ्लैट बन गया है, मेरा खुद का फ्लैट बना है, आज मुझे अंच परमात्मा ने बहुत बड़ा घर दिया है, वो गर वो बेला थी नियर के बाद मुझे, मेरा बिजनस आज टॉप इस पे फेर एक उपाट का उन्हेथे Christmas है, आज इतना बिज मुझे भक्ति का मिला है, देखो मैं भक्ति के लिए टाइम देती थी, इसलिए मैंने 20 साल अपनी लाइफ के टीनेश के जो एंजॉयमेंट की यह होते हैं, वो मैंने भक्ति में लगाई, बोली भाव जो मेरा थाना, वो मैं भक्ति की मैं परमात्मा पाना चाती थी, क्योंकि म संतों की वार्णी में सुनाए कि मानव जीवन में परमात्मा की प्राप्ति करने होती है, तो एक सच्ची भक्ति संत रामपाल जी महाराज ने मुझे दिये, निश्काम भाव से दिये, कुछ बिना एक्सपेक्टेशन के, बिना पैसों से मुझे उन्होंने वो भक्ति दिये और मुझे सद भक्ति मिली है, उस सिर्फ नाम मात्र से आज मेरे हर एक काम होगे, आज मेरे पास हर एक वो सुख है, जिसके लिए आप आज हर जगा पे, आज हम बिसनेस करते हैं, आज यंग जनरेशन है ना भक्ति नहीं करती है, क्या गोलती है, उतना ही टाइम हम बिसनेस हर वो सुख है, आज मेरे बिसनेस इतना हाई फ्लो है कि मैं आज सेकेंड घर की भी प्लाइनिंग कर सकती हूँ, एक सेकेंड इन्वेस्मेंट की भी प्लाइनिंग कर सकती हूँ, तो ये जो सारे बेनिफिट है ना, ये उस भक्ति का फल है, जो मुझे संत्रामपल जी थी, हैंदुस्तान के सभी संतों को आपने खंगाल कर देख लिया, आपको कोई रात नहीं मिली, उसके बाद आप संत्रामपल जी महराज की संड में जाते हैं, और आपके जीवन में एक नया सवेरा आता है, आपकी माता जी को आराम होता है, आपको गौर्मेंट जब मिलती है, आपको सरकारी नौकरी मिलती है, आपके पती नसा छोड़ देते हैं, और आपका जो जीवन है, वो खुसियों से भर जाता है, उसके बाद आप देखते हैं कि उस संत के उपर बहुत सारे आरोफ लगते हैं, और उनको जेल में डाल दिया जाता है, कैसा लगता है आपको यह सब देख करके, सर यह बहुत गलत हुआ है, आज दास आपके सामने में, इसके लिए आपके सामने आयो कि आप इतनी, आज भी मेरे पीछे से जो भेन भाई, दूसरे संतों के पाद जा रहे हैं, तो उनके पास यह मेरा सेल्फ एक्स्पिरेंस है, उनके वास सत भक्ती न यहां पर यही तकलिफ आरी है कि जो बाकी संत है, वो कहते हैं कि अगर आप यह सब फ्री में भक्तों को देना चालो करोगे, तो हमारे पास कौन आएगा करके, आप यह आप से सिर्फ पैसे की उमीद रखते हैं, बिना पैसे के आप इनको बोलो कि आपका यह काम करवा के द अगर आप यहां पैटी थी और मैं आइवास सिटिंग इन आइवास अप अप पार्ट अफ एफ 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 डेट प्रोज्टेस क्यों कि मुझे खुद यह सद्भक्ति जो सच्चा ग्यान है वो जनता तक पोचाना चाहते हैं, बहुत बहुत थेन्यवाद, सच्चा अबंद अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजे हमारी वेबसाइट www.jakatguru.rampalji.org संत्रामपल जी महराजी के शुब आशिवाद से पूरे विश्व भर्मी 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं, जिन पर संत्रामपल जी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही हैं, अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंद्र का पता करन के लिए संपर्क करें 8222 880541 के लिए से खले हैं कर लो शिए समु सम्हाई घyuầy कि ल attendance hurts पर विल उ्रों विला है कर दो कर दो